Bhagavad Gita पर हो रही इस खुली चर्चा में आपका स्वागत है। Bhagavad Gita एक ऐसा ग्रंथ है जिसमें कृष्ण ने मनुष्य जीवन से संबंधित तमाम रहस्यों पर से पर्दा उठाया है। कर्म क्या है, कर्म का फल से क्या ताल्लुक है, जन्म पुनर्जन्म का सिद्धांत क्या है, ऐसे अनेक सवालों के जवाब गीता में मिलते हैं। Deep Trivedi द्वारा की गई करीब एक सौ अड़सठ घंटे की ये चर्चा Bhagavad Gita पर की गई अब तक की सबसे लंबी चर्चा है।
मैं आप लोगों का और जो वेबकास्टिंग पे हमारे साथ लाइव देख रहे हैं सबका स्वागत करता हूं और आज की आगे की यात्रा हम शुरू करते हैं। कृष्ण आगे कह रहे हैं कि यह स्थिर न रहने वाला और चंचल मन जिस जिस शब्दादि विषय के निमित्त से संसार में विचरता है, उस उस विषय से रोककर यानी हटाकर इसे बार बार परमात्मा में ही निरुद्ध करें, क्योंकि जिसका मन भली प्रकार शांत है, जो पाप से रहित है और जिसका रजोगुण शांत हो गया है, ऐसा इस सच्चिदानंद घन ब्रह्म के साथ एक ही भाव हुए योगी को उत्तम आनंद प्राप्त होता है। वह पाप रहित योगी इस प्रकार निरंतर आत्मा को परमात्मा में लगाता हुआ सुखपूर्वक पर ब्रह्म परमात्मा की प्राप्ति रूप अनंत आनंद का अनुभव करता है। कृष्ण एक बार फिर से एक बहुत ही खूबसूरत विज्ञान दे रहे हैं कि मनुष्य परमात्मा से बिछड़ता ही क्यों है।
अगर हम सभी जानते हैं कि 24 घंटे हम सिर्फ कर्म करते हैं और वह कर्म ही हमारा जीवन है, उससे बढ़कर इस संसार में और कुछ भी नहीं है। अब ये एक ऐसा सीधा सत्य है जिसे किसी कीमत पर नकारा नहीं जा सकता, इसके अन्यथा कुछ भी समझाया या समझा नहीं जा सकता। उसके बावजूद तरह तरह के सत्य उपलब्ध हैं और तरह तरह के सत्य सुने जाते। अब 24 घंटे जब हम सिर्फ कर्म करते हैं और जो कुछ भी हमारा अस्तित्व है वह वो कर्म है, और उस कर्म से भिन्न न तो कुछ फल है न अन्य कुछ परमात्मा है। जो कृष्ण कह रहे हैं, जो हकीकत है, जो सत्य है, उसको युगों से मनुष्य ठुकरा रहा है। कृष्ण गीता में कितनी बार कह चुके कि मनुष्य सिर्फ कर्म है और अर्जुन तेरा सिर्फ कर्म पे अधिकार है, बस उसके ऊपर का कुछ भी इस जगत में नहीं है और वो कर्म ही परमात्मा है और कोई परमात्मा नहीं है इस जगत में हमारे लिए। सूर्य के लिए विटामिन डी देना, जगत को रोशन करना, वही एक कर्म है और उसका वो कर्म ही परमात्मा है। इससे ऊपर कुछ भी नहीं है सूर्य के अस्तित्व में। हमारे अस्तित्व में भी इससे ऊपर कुछ भी नहीं रह सकता। अब उस कर्म को पूर्णता से करना, उस कर्म को पूर्णता से करना अंदर बाहर का परमात्मा प्राप्त कर लेना है। बाहर तो कर्म है लेकिन वो परमात्मा नहीं है, क्योंकि हमारा पूर्ण अस्तित्व उस कर्म में नहीं समाया हुआ है। कर्म क्या कर रहे हैं इसका सवाल नहीं है। हम सूर्य नहीं है, हम हवा नहीं है, हम पानी नहीं है, हम पेड़ पौधे भी नहीं है, हम जानवर भी नहीं है। हम एक अद्भुत चेतना है, हम संपूर्ण चैतन्य है। इसलिए हमारे कर्मों में तरह तरह की भिन्नताएं हैं।
इतनी विविधताएं हमारे कर्मों में जिसका हिसाब नहीं, और वो सारे कर्म परमात्मा है। एक कर्म से यहाँ कोई मनुष्य बंधा नहीं है और सारे मनुष्य किसी एक कर्म से बंधे नहीं है। सबका अपना अपना जीवन, अपने कर्म, अपना परमात्मा है। सो कर्म में परमात्मा है। कर्म के अलावा यहाँ पर किसी भी वस्तु का, व्यक्ति का, पेड़ पौधे या जानवर का अन्य कोई अधिकार नहीं है। और सब सिर्फ कर्म कर रहे हैं और उस कर्म के अन्यथा उनके पास कुछ भी अन्य ज्ञान नहीं है। हमें तरह तरह की शिक्षाओं ने युगों से आकर्षित किया है। हम जानते भी हैं कि उन शिक्षाओं का कोई परिणाम नहीं आया, लेकिन शिक्षाओं से छुटकारा नहीं होता। बहुत अति हो जाती तो शिक्षाएं स्वरूप बदल लेती, बात वो की वो ही आती। बात कोई भी करता हमारे परमात्मा को बेचने की करता। सो आप कंफ्यूज मत होएं। जो कृष्ण कह रहे हैं ये अद्भुत सीधा और सत्य मनोविज्ञान है, एकमात्र सत्य है, बड़ा ही सीधा और साफ है। हमारे हाथ में कर्म है, वो कर्म ही सब कुछ है हमारा। लेकिन क्योंकि हम और हमारा पूरा अस्तित्व उस कर्म में नहीं डूबा है, इसलिए न तो वो कर्म परमात्मा का हो रहा, न हम परमात्मा के हो रहे। सो कृष्ण कह रहे हैं कि यह स्थिर न रहने वाला, ये जो बार बार परमात्मा की स्थिति से बिछड़ जाने वाला जो चंचल मन है, जो मन बुद्धि अहंकार इंद्रियां शरीर है, जिसने दौड़ा भागी मचाई हुई है, सब मिलकर एक जगह बैठती ही नहीं, किसी कर्म में झलकती ही नहीं, किसी कर्म में डूबती ही नहीं, कोई परिणाम आता ही नहीं। ये दुख क्या है, ये टेंशन क्या है, ये चिंता क्या है, ये दर्द क्या है, ये भागादौड़ी क्या है? एक ही बात की है कि परमात्मा नहीं है, बस। क्यों नहीं है? तो कृष्ण कह रहे हैं कि जिस जिस शब्दादि विषय में, जिस जिस शब्दादि विषय में, कृष्ण भी कमाल है। कृष्ण कह रहे हैं कि जिस जिस शब्दादि विषय में कोई भी ऐसा विषय जिसको आप नाम दे सकें, समझ लेना वहां परमात्मा नहीं है। ब्यूटीफुल।
लाओत्सु और कृष्ण करीब करीब एक ही भाषा बोलते। ऐसा कोई सूत्र कृष्ण का नहीं है जिसे अपने अनोखे तरीके से लाओत्से ने न कहा हो। और कृष्ण हो या लाओत्से, दोनों की अदा कमाल है। लाओत्से इसी बात को कहते हैं कि नाम देने की शुरुआत परमात्मा को बेचने की शुरुआत है। अब कोई भी चीज हो जिसे आप नाम देते, वहीं से यात्रा शुरू होती। नाम कन्वीनियंस के लिए है, अपने समझने और दूसरे को समझाने के लिए है कि भाई इसने पानी मांगा तो उसका नाम पानी इसलिए दिया है ताकि आप समझ सकें कि उसने क्या मांगा। इससे ऊपर उसका महत्व नहीं है, इससे ऊपर उसका महत्व नहीं है। कोई भी नाम हो समझ लेना, वो यूजफुल है हमारे डे टू डे व्यवहार के लिए, लेकिन हम उसमें भटकते, हम उससे आकर्षित होते, हम उसमें भेद करते। तो नाम देने से जब भेद करते और उस भेद के मारे भय और लोभ पकड़ते और फिर दौड़ पड़ते। और कैसा दौड़ते, क्यों दौड़ते, कहां दौड़ते, किसी को नहीं मालूम है, किसी को नहीं मालूम है। आंख, कान, मन, बुद्धि सब पे पट्टी लगाकर हर आदमी दौड़े चले जा रहा है। और कमाल ये भी करता, कहां दौड़ रहा है? बोले सुख शांति के लिए। तो वो चली कैसे गई? वो जा सकती ही नहीं है। कहां दौड़ रहे हो? परमात्मा खोजने के लिए। अरे वो भी खो गया। कहां खो गया, कैसे खो गया? वो खो सकता ही नहीं है। जरा समझना इस बात को, किस भ्रम में पड़े हैं, क्या कर रहे हैं। तो जिस जिस शब्दादि विषय में आप दौड़ रहे हैं, कृष्ण कह रहे वहां से बार बार हटाकर अपनी इस दौड़ भाग को बार बार परमात्मा में लगाओ, बार बार परमात्मा में लगाओ, क्योंकि जो कर्म आप कर रहे हैं उसमें परमात्मा है, वो ही परमात्मा है और कोई परमात्मा नहीं है। मैं इस समय बोल रहा हूं, परमात्मा सिर्फ बोलने में रह सकता, बोलने में झलक सकता, और बोलने से गया तो फिर और कहीं नहीं मिल सकता। इस बात को समझ लेना।
इस बात को समझ लेना जरा। कृष्ण अर्जुन से यही कह रहे हैं, सामने युद्ध अटल है, दूसरा उपाय नहीं है। अगर तुझे परमात्मा इस युद्ध में नहीं मिलेगा तो और कहीं नहीं मिलेगा, और कहीं है ही नहीं। वो कहाँ है? तू क्या सत्य, शास्त्र और पाप और पुण्य की बात कर रहा है? जो है वो है, तेरा कर्म पे अधिकार है। तू पूरे अस्तित्व से युद्ध में डूब जा। कौन मरता, क्या कहता, क्या होता, ये तेरा सब्जेक्ट नहीं है। तुम रसोई बना रहे हो, परमात्मा वहां है। पूरा अस्तित्व रसोई में डुबो दो। समझ लेना इस बात को। अगर आपके वर्तमान कर्म में परमात्मा नहीं है तो आपके लिए वो कहीं नहीं है, कहीं पर भी नहीं है। फिर किसी भी कारण से भटक रहे हैं, कोई भी भटक रहा है, कितना भी भटक रहा है। अगर आनंद आज नहीं है, मस्ती आज नहीं है, शांति आज नहीं है, संतोष आज नहीं है, सुकून आज नहीं है, परमात्मा आज नहीं है, तो वो कभी नहीं है, कहीं नहीं है। अतः यह कभी मत कहना, मत सुनना, मत सोचना, मत समझना कि किसी किसी इमारतों में, किन्हीं किन्हीं बातों में, किन्हीं किन्हीं कामों में परमात्मा छिपा बैठा है। नहीं, चारों ओर वही है, वही प्रकट है। सिर्फ हमारी दृष्टि ने शब्दादि विषयों में भेद कर करके उसको खो दिया है और अब दौड़ रहे हैं, भटक रहे हैं। सफलता किसमें है? जो कर्म आप कर रहे हैं उसमें है। एडिसन अगर एक के बाद एक फिलामेंट का प्रयोग कर रहा है तो वो असफल नहीं हो रहा है। उस कर्म में परमात्मा है। बस आज नहीं तो कल, श्रद्धा और सबूरी। आप जो कर्म कर रहे हैं, जो कुछ भी कर रहे हैं, उसमें परमात्मा है। पूरा अस्तित्व डुबो दे और इस कदर डुबो दें और मान ले, और यह सत्य है। उस पल के अलावा यहां किसी के पास कुछ है ही नहीं। गॉड ओमनी प्रेजेंट है, है तो है, वरना नहीं है। बीच का नहीं है, दस परसेंट है, बीस परसेंट है, चालीस परसेंट है, ऐसा नहीं है। परमात्मा नहीं है, नहीं है, है तो है, और है तो कर्म में है, जो कर्म आप कर रहे हैं। सो कृष्ण कह रहे हैं कि अस्थिर ना रहने वाला और चंचल मन जिस जिस शब्दादि विषय के निमित्त से संसार में विचरता है।
उस उस विषय से रोककर यानी हटाकर इसे बार बार परमात्मा में ही निरुद्ध करें। ये जो हमारा अस्तित्व है, हाथ में तो ये कर्म है, बैठे हैं ऑफिस में, कर रहे हैं किसी से बात, तो उसमें परमात्मा है। अरे आप किससे झगड़ा कर रहे हैं, उसमें भी परमात्मा है। लेकिन जब आपके पास मंदिर में परमात्मा नहीं, गीता पढ़ते वक्त परमात्मा नहीं, रोजे रखने और परमात्मा के भगवे पहनने से भी परमात्मा नहीं, तो फिर ये छोटे मोटे कर्मों में कहाँ से आएगा? कहीं नहीं आएगा। है तो यही है, वरना कहीं नहीं है। इस बात को समझ लेना। कुछ भी बदलने की कोशिश मत करना। ये जीवन परमात्मा है। आप जहां बैठे हैं वहां आप परमात्मा है। एक कदम चल लो, आज अभी यहीं, वो थाम लेगा, आज अभी यहीं, कहीं देर नहीं है, कहीं खो नहीं सकता। सिर्फ हमारी दृष्टि में फेर आ गया है। हमने इतने भेद कर लिए कि अब अस्तित्व को मिला ही नहीं पा रहे, इस सत्य को समझ ही नहीं पा रहे कि एक क्षण में हम एक कार्य कर सकते, हमारे पूरे अस्तित्व में एक क्षण में एक चीज पूरी तरह से समा सकती। अगर पूरी एक चीज नहीं समाते तो हजारों चीज टुकड़े टुकड़े में समाते हैं, वो परमात्मा चला जाता। एक क्षण में एक कार्य कर सकते, वो कार्य न कर हजारों कार्यों की चिंता में खो जाते, परमात्मा चला जाता। तो कृष्ण अर्जुन से यही कह रहे हैं कि अर्जुन, अगर युद्ध में परमात्मा नहीं है तो कहीं नहीं है, तेरे लिए फिर कहीं परमात्मा नहीं है। फिर तू शास्त्रों की दुहाई दे दे, तू संन्यास की बातें कर ले, तू अहिंसा की बातें कर ले, तू न्याय की बातें कर ले, तू भिक्षा का पात्र उठा ले, तेरे लिए परमात्मा कहीं नहीं है। मैं भी आपसे ये कह रहा हूं, इस बात को समझ लेना, क्योंकि जिसका मन भली प्रकार शांत है, जो पाप से रहित है और जिसका रजोगुण शांत हो गया है, ऐसे इस सच्चिदानंद घन ब्रह्म के साथ एक ही भाव हुए योगी को उत्तम आनंद प्राप्त होता है। जिसका मन भली प्रकार शांत है, जो जहां है वहां डूबा हुआ है, जो भी कर रहा है सिर्फ वही कर रहा है, उसके अलावा न तो कुछ सोच रहा है न कुछ कर रहा है। तो कृष्ण कह रहे हैं कि जो रजोगुण से दूर है, रजोगुण यानी पाना खोना, क्या पाना और क्या खोना, परमात्मा ही पाना और परमात्मा खो नहीं सकता। वो मिल गया, मैं वर्तमान कर्म में डूब गया, फिर ये कर्म खत्म हुआ कि किसी अगले कर्म में डूब गया, फिर वो खत्म हुआ किसी और कर्म में डूब गया, डूबते डूबते परमात्मा के साथ रहते रहते मेरा जीवन बीत गया। बाहर क्या आया क्या गया, कितना आया कितना गया, कौन पूछता है? कौन पूछता है? कोई नहीं पूछता है। आप कह दे आइंस्टाइन को इंटेलेक्चुअल ऑफ मिलेनियम, आप कुछ भी कह दें, उससे आइंस्टाइन को कुछ नहीं मिल रहा है। उसको जो मिलना था वो थियोरी ऑफ रिलेटिविटी देके मिल गया। कृष्ण को जो मिलना था वो जी के मिल गया। फिर आप पूर्ण अवतार करें, मंदिर में भजे, नरक में भेजें, गालियां देवे, हार पिनावे, निलाए धुलाए, कुछ फर्क नहीं पड़ रहा है। जो मिलना था वो मिल गया, बस। तो आपको भी परमात्मा के साथ रहना है। परमात्मा मिल गया, सब कुछ मिल गया। आप बाहर बैठे बैठे सम्मान देते रहिए, आप बाहर बैठे बैठे उनका अपमान करते रहिए, उनको कुछ लेना देना नहीं है। सो जिसका रजोगुण शांत हो गया है, जो बाहर से आने जाने का हिसाब किताब नहीं रख रहा है, कितना आएगा, अरे संभाल ही नहीं सकते, है ना। जो परमात्मा में डूबा है, लगातार परमात्मा के साथ है, वो हिसाब ही नहीं लगा सकता कि कितने आविष्कार करे, क्या थियरी दी, कितनी कविताएं कही हैं, कितने दोहे कहे। वो कबीर की एक एक किताब इतनी बड़ी बड़ी आती है ना, कितने कहे, कहाँ हिसाब है, कितने गाने गाए, कहाँ हिसाब है। हिसाब ही नहीं है, खुद के पास भी नहीं है, दूसरे के पास भी नहीं है। समझ में नहीं आता। रातों रात बिल गेट्स, पांच साल पहले जगरबर्ग कुछ नहीं, आज इतनी संपत्ति कहाँ से आई, कौन हिसाब लगाता है। और एक सेकंड में सारी दे भी दी, कौन हिसाब रखता है? कोई नहीं रखता है यहाँ। बाहर तो एक खेल है, जो चलता रहेगा वो अपनी स्पीड से बड़ा होता रहेगा, उसे बड़ा होने दो। हमें तो खेलने में मजा आ गया। हार जीत मान अपमान पाप पुण्य लाभ हानि वो देखे जिसे खेलने में मजा नहीं आया। इस बात को समझ लेना। और खेलने में मजा नहीं आया, परमात्मा ही खो दिया, फिर क्या मजा आएगा? कभी मजा आने वाला नहीं। सो आज नहीं परमात्मा तो कभी नहीं।
और ये मत समझना खुद जीवन में बदल जाएगा तो परमात्मा मिल जाएगा, वो मिलेगा तो जहां है जैसे है वहीं मिलेगा। सफलता आप जहां है वहीं मिलेगी, शांति सुकून जहां है और जैसे हैं वहीं मिलेगा। कोई भी कहता है ये कर लो और मिल जाएगा <laughs> तो फिर कुछ भी कर लो कभी नहीं मिलेगा। बदलने की जरूरत नहीं, कण कण में वही समाया है, कुछ भी करने की जरूरत नहीं। इसीलिए कृष्ण कह रहे हैं कि जो इस तरह ब्रह्म के साथ, ब्रह्म के साथ यानी जो ये समझ गया कि सब में वही है, ब्रह्म के साथ, वो सदैव आनंद में रहता है, वो परमानंद पा लेता है, ऐसा आनंद पा लेता है जिसकी कल्पना नहीं की जा सकती। तो कृष्ण कह रहे हैं कि ब्रह्म के साथ एक ही भाव हुए योगी को उत्तम आनंद प्राप्त होता है। बाहर मिलने और खोने का हिसाब कौन रखे, क्या फर्क पड़ गया, कौन हिसाब रखे। जब इतनी मस्ती में आ जाएंगे, कर्म में ही मजा है, तो फिर हिसाब कौन रखे, किसने कितनी तालियां बजाई हैं, कौन हिसाब रखे, क्या छपा है, कौन हिसाब रखता है, क्या अवार्ड मिला। सब कुछ वही है जो कर्म हमारे हाथ में है। सारे अवार्ड, सारी खुशी, सारा परमात्मा वहीं छिपा है। अगर एक रसोई ध्यान से नहीं बनती है ना, अगर एक खाना तक ध्यान से नहीं खा पा रहे, परमात्मा उसमें नहीं मिल रहा, और फिर हम सोच रहे कि ये ये कर लेंगे और मिल जाएगा, जंगल में चले जाएंगे मिल जाएगा, हज यात्रा पे निकल जाएंगे मिल जाएगा, है ना, तो फिर कहीं पे भी नहीं मिलने वाला। अगर जो कर्म कर रहे हैं उसमें परमात्मा नहीं मिल रहा, परम आनंद नहीं मिल रहा, तो कहीं नहीं मिलेगा। इस बात को समझ लेना, बड़ा ही सीधा विज्ञान कृष्ण कह रहे हैं। ना कहीं भागना ना कुछ। अर्जुन ये युद्ध परमात्मा है, बमुश्किल मिला है, खेल जा दिल खोल के और खोज, इसके कोने कोने में मिलेगा तुझे। मैं भी आपसे कह रहा हूं, ऐसा कौन सा कर्म है, ऐसा कौन सा कर्म है जिसमें परमात्मा नहीं मिलता? आप पूर्णता से करो तो सही, अरे जगल लो दिल खोल के, इतना मजा आएगा, बड़ा मजा आया। जरा झगड़ो तो सही, दिल खोल के कभी झगड़े भी हो, अरे दिल खोल के गुस्सा कर लो, लो कौन मना करता है? पूरा।
करता नहीं होना चाहिए, सिर्फ क्रोध होना चाहिए, है ना। झगड़ने वाला नहीं होना चाहिए, सिर्फ झगड़ा होना चाहिए। करके तो देखो, ऐसा मजा आएगा, कोई फर्क नहीं है झगड़ने और प्रेम में। और प्रेम में झगड़ा होता है और झगड़े से प्रेम बढ़ता है ना। <laughs> कोई फर्क नहीं है, करके तो देखो, करके तो देखो पूर्णता से। परमात्मा कहाँ नहीं मिलता मेरे पास आना, और जिनको नहीं मिलता उनको कहीं नहीं मिलता। वही चिल्लाता ये मत करो, वो मत करो, वो मत करो, क्या हो गया, नहीं मिला? हाँ नहीं मिला। अरे तुमको कहीं नहीं मिलेगा, चिल्लाना बंद करो, कहीं नहीं मिलेगा तुमको। तुम्हारा एक को लक्षण ऐसा नहीं है कि तुमको परमात्मा के दर्शन हो जाए, बाकी तो हर जगह वही है। आगे कृष्ण कह रहे हैं कि वह पाप रहित योगी इस प्रकार निरंतर आत्मा को परमात्मा में लगाता हुआ सुखपूर्वक परब्रह्म परमात्मा की प्राप्ति रूप अनंत आनंद का अनुभव करता है। यहाँ पर कोई मंजिल नहीं है और सारी शिक्षाएं मंजिल की है ना। ये कहना है, ये करना है, वो पाना है, है ना, मोक्ष पाना है, आत्मा पाना है, परमात्मा पाना है, धार्मिक होना है। अरे कोई मंजिलें हैं, सब आज उपलब्ध है। राह और मंजिल अलग नहीं है। अगर राह पे चीज नहीं मिली तो मंजिल पे भी नहीं है, समझ लेना। राह और मंजिल अलग है ही नहीं। ये पूरा विज्ञानी गलत कह दिया, ये पूरा विज्ञानी गलत कह दिया। कण कण में वो समाया हुआ है, फिर आपने सब जगह खो दिया उसको। नहीं, परमात्मा एक कला है, परमात्मा हमारा स्टेट ऑफ माइंड है। फिर सब जगह परमात्मा नजर आता। अगर नहीं नजर आता तो भी एक स्टेट ऑफ माइंड है, सब जगह शैतान नजर आता है। तो बुरा जो देखन में चलिया बुरा ना दिखया कोई, मन जो आपनो देखियो मुझसे बुरा ना कोई। ये जिनको हजारों चीजों में परमात्मा नजर नहीं आ रहा है, पाप है, बुरा है, समझ लेना ये सारी बुराई इसलिए नजर आ रही है कि भीतर सिवाय बुराई के और कुछ नहीं है। बाकी कृष्ण, कबीर, लाओत्सु, अष्टावक्र, क्राइस्ट, गुरजीएफ, किसी को कहीं कोई बुराई नजर नहीं आ रही है। एक बार नहीं कह रहे कि ये क्या, वही है, उनको सब जगह वही नजर आ रहा है। सूली में भी वही नजर आ रहा है, मीरा को पत्थर मारने वालों में भी परमात्मा ही नजर आ रहा है और उस पत्थर में भी परमात्मा ही नजर आ रहा है, क्योंकि वही है, कुछ मौजूद नहीं उसके सिवा। ये ज्ञान पालो और वो कर्म में है। आपकी दुनिया इतनी सी है, पूरा परमात्मा वहां प्रकट हो जाता, लेकिन आप दुनिया में फैला देते हैं। यहां बैठे हैं शांति से, बस शांति से बैठ जाओ, परमात्मा मिल जाएगा। फिर भगो मत, घर जाऊंगा तो क्या होगा, फिर कल ऑफिस कितने बजे खुलेगी, फिर उसकी तबीयत खराब थी ऑफिस आएगा कि नहीं आएगा। अरे छोड़ ना, तेरी तबीयत ठीक रहेगी तो तू ऑफिस पहुंच जाएगा भाई, छोड़, बैठ जा शांति से, कल होने तो दे, कल होने तो दे, कल है ही नहीं यहां, कल है ही नहीं। एक एक पल करके, एक एक कर्म परमात्मा को अर्पित करके आप एडिसन स्टीव जॉब्स बन सकते हैं। एक एक कर्म परमात्मा को अर्पित करके आप कृष्ण क्राइस्ट बन सकते हैं। लेकिन इस कर्म में नहीं है तो फिर कहीं नहीं है। कुछ बदलने की जरूरत नहीं, ना अपने को ना परिस्थिति को, सब अपने आप हो जाएगा। बस एक बार ठान लो, डूब जाएंगे, वही है, वही है। और ऐसा आनंद लेंगे करने का कि मजा आ जाए। और बच्चों को देखेंगे, कोई शास्त्र पढ़ने की जरूरत नहीं, कोई ज्ञान लेने की जरूरत नहीं, किससे पूछने की जरूरत नहीं, बच्चों को देख लो, बच्चों को देखते जाओ, देखते जाओ, देखते जाओ और समझ में आ जाएगा, हाँ ये तो परमात्मा छोड़ता ही नहीं, परमात्मा इससे बिछड़ता ही नहीं, तो फिर हमने क्या किया, बिछड़ क्यों गया, बिछड़ क्यों गया? बस तो वह परम आनंद को प्राप्त होता है। अतः आत्मा को निरंतर परमात्मा में लगाओ। आत्मा यानी हमारा अस्तित्व वर्तमान जो भी है, पूरा एक करो उसको। जहां लगता कोई बुराई नहीं, लगाओ पूरा, पूरा लगाओ ना, पूरा लगता ही नहीं, पूरा लगता ही नहीं, किसी बात में नहीं लगता। जैसे ही ये काम करते थोड़ी देर में लगता अरे इससे तो वो कर लिया होता तो अच्छा था, वो नहीं किया, अरे वो क्या कहेगा, क्या करना है, डुबो दो एक बार पूरा, डुबो दो अस्तित्व, और फिर बार बार डुबो, बार बार डुबकी लगाओ, खोजो उसको, वही है, वही है, वही है, मैं बार बार कह रहा हूं, डूब जाओ बस। वो एक मजदूर था, करता कुछ नहीं था, बिल्डिंग बनाने के लिए मजदूरी करता था, तो ईंट देता था आगे, है ना, वो आगे ईंट देता ना मजदूर लोग।
बोझा आगे से आगे देते हैं तो गाना गाते हैं ना, वो कहते हैं ना साथी हाथ बढ़ाना, तो गाना गाते हैं। फिर ये मैनेजर लोग आ जाते हैं, क्या कर रहे हो, तो गाना बंद हो जाता है बेचारों का। तो बोलते हैं, साहब ये ईंट आगे बढ़ा रहे हैं। तो एक मजदूर समझदार था, उसने बोला अब तक परमात्मा के साथ थे, गाना गा रहे थे और ईंट लगा रहे थे, बड़ा मजा आ रहा था, आप आए परमात्मा चले गए, आप जवाब दे रहे हैं और ईंट लगा रहे हैं, बात तो वो की वही है। तो आप गाना गाओ और ईंट लगाओ, जवाब मत दो, सवाल मत पूछो, बस परमात्मा चला जाएगा। ईंट लगाने में भी परमात्मा है, हर चीज में परमात्मा है। डूब जाओ, डूब जाओ, डूब जाओ। और जो डूब गए ना, फिर हम कहते ये वॉचमैन था, अरे डूबा हुआ था, जहां था उसका अस्तित्व वहां डूबा हुआ था, जहां था डूबा हुआ था। सो झूमते नाचते गाते आप सुख सफलता के शिखर छू लेंगे। रोते गंभीरता से कष्ट पाकर कुछ नहीं पाएंगे, न किसी ने पाया है।
कृष्ण मन और जीवन के मास्टर। कृष्ण एक प्रेमी, एक कलाकार, एक गुरु, एक राजनेता, एक व्यवसायी। कृष्ण शून्य से सृजन करने का एक श्रेष्ठ उदाहरण। कृष्ण जो कठिनतम परिस्थितियों में भी हंसते हुए जीने की कला सिखाते हैं। कृष्ण जिन्होंने जीवन का हर युद्ध जीता।
Deep Trivedi द्वारा लिखित किताब।
मैं कृष्ण हूं। ये किताब कृष्ण के संपूर्ण जीवन पर रिसर्च करने के बाद कुछ इस साइकोलॉजिकल अंदाज में सिलसिलेवार रूप से लिखी गई है कि जिसे पढ़ते पढ़ते आपका जीवन भी बदलता चला जाएगा।
मैं कृष्ण हूँ।
ये किताब अंग्रेजी, हिंदी, मराठी तथा गुजराती में एक साथ आत्मन ई स्टोर डॉट कॉम साथ ही सभी प्रमुख ई कॉमर्स साइट्स पर भी उपलब्ध है।
हाँ, कमाल का सूत्र है। आगे कृष्ण कह रहे हैं कि सर्वव्यापी अनंत चेतन में एक ही भाव से स्थिति रूप योग से युक्त आत्मा वाला तथा सब में समभाव से देखने वाला योगी आत्मा को संपूर्ण भूतों में स्थित और संपूर्ण भूतों को आत्मा में कल्पित देखता है। हम्म, जो पुरुष, आ हा हा, कृष्ण कहाँ पहुंचे हुए हैं, किस चेतना के मालिक है, जरा इस सूत्र से कल्पना करना। वे कह रहे हैं कि जो पुरुष संपूर्ण भूतों में।
सबके आत्मरूप मुझ वासुदेव को ही व्यापक देखता है और संपूर्ण भूतों को मुझ वासुदेव के अंतर्गत ही देखता है, उसके लिए मैं अदृश्य नहीं होता और वह मेरे लिए अदृश्य नहीं होता। वाह! कृष्ण कह रहे हैं कि सर्वव्यापी अनंत चेतन में, सर्वव्यापी कण कण में वही है, कण कण ऊर्जावान है, कण कण में चैतन्य है। छोटे से छोटे एटम में भी इलेक्ट्रॉन घूमता ही रहता है। कण कण में वही है, कण कण में ऊर्जा है, कण कण में चैतन्य है। सारे कण हर पल गतिमान है और उनको गतिमान करने वाला एक ही चैतन्य है, है ना? जरा समझ लेना, एक ही चैतन्य है। ये मनुष्य ही कुछ ऐसा गड़बड़ कर गया कि अपनी अलग से चेतना पैदा कर ली और खुद तय करने लग गया, मैं ऐसा बनूंगा, मैं ये पाऊंगा, मैं इससे बचूंगा, मैं ये नहीं करूंगा। अपनी अलग चेतना बना ली और परमात्मा से बिछड़ गया। एक ही चैतन्य, तो कृष्ण कह रहे हैं कि सर्वव्यापी, चारों ओर वही है, कोई काणाबाद नहीं है। दृश्य हो अदृश्य हो, वस्तु हो कि व्यक्ति हो, कोई चीज उस चैतन्य से आबाद नहीं है। सब कुछ एक ही चैतन्य से चलायमान है। तो फिर सब में परमात्मा है, है ना? अगर सब कुछ उसी से चलायमान है तो सब में परमात्मा है। बस ये छोटा सा तो ज्ञान ईमानदारी से भीतर अनुभव करना है। <laughs> कहने के लिए नहीं, कहने के लिए नहीं। कहने वाले तो कहते कण कण में भगवान है, और देखो हमने उसका इस्कॉन के नाम का एक मंदिर भी बनाया है, तो फिर कण में से कैसे गायब हो गया और इस्कॉन में कब घुस गया? कोई यहां बताने वाला नहीं है। कण कण में जो भगवान हो उसके मंदिर नहीं हो सकते, नहीं हो सकते। सब जगह वो ही है या नहीं है, दो दृष्टि हो सकती, एक परमात्मा की दृष्टि, एक शैतान की दृष्टि। शैतान की दृष्टि को भेद है, उसी को बार बार कृष्ण अटैक कर रहे हैं। ये पाप, ये पुण्य, ये अच्छा, ये बुरा, ये मान, ये अपमान, ये लाभ, ये हानि, कुछ है ही नहीं।
वो ही है, उसके अलावा कुछ है ही नहीं। तो कृष्ण कह रहे हैं कि सर्वव्यापी अनंत चेतन में एक ही भाव से स्थिति रूप योग से युक्त आत्मा वाला तथा सब में समभाव से देखने वाला, सब में समभाव से देखने वाला। क्या ये तो परमात्मा है? आ? अरे ये भी परमात्मा है, अरे ये भी परमात्मा है, ये भी परमात्मा है, वाह वाह क्या परमात्मा है। तो सब में समभाव से देखने वाला योगी आत्मा को संपूर्ण भूतों में स्थित और संपूर्ण भूतों को आत्मा में कल्पित देखता है। ब्यूटीफुल। बस, और यही सत्य है। और जो इस सत्य में जी रहे हैं, चाहे वे कलाकार हों, बिजनेसमैन हो, साइंटिस्ट हो, चाहे धर्मगुरु हो, साइकोलॉजिस्ट हो, कोई भी हो, जो इस सत्य में जी रहे हैं वे ही परमात्मा में जी रहे हैं और उन्हीं से बड़े-बड़े चमत्कार हो रहे हैं। तो कृष्ण कह रहे हैं कि जो आत्मा को संपूर्ण भूतों में देखता है वो ही है, आत्मा ही है। कण कण में वही है, कर्म में वही है, व्यक्ति में वही है, वस्तु में वही है, सब में वही है। है क्या उसके अलावा? कुछ भी नहीं है। और संपूर्ण भूतों को आत्मा में कल्पित देखता है। ब्यूटीफुल। अभी मुझे बोलना है, आप बैठे हैं, गीता पे बोल रहा हूं तो मुझे क्या चाहिए? एक श्लोक लिखा हुआ सीक्वेंस में, पढ़ने के लिए चश्मा चाहिए, बोलने के लिए माइक चाहिए, बस। तो इतना सा मेरा जीवन है इस समय, और ये सब कुछ परमात्मा है। ये सब कुछ परमात्मा है, लेकिन कल्पित है। कल्पित क्यों है? क्योंकि मैं वो का वो ही रहने वाला हूं, लेकिन बोलना बंद करूंगा और जाऊंगा तो कुछ नए सामान आएंगे। परमात्मा बाहर का चेंज होता रहेगा, भीतर का परमात्मा वो का वो ही रहेगा। तो सब में परमात्मा है। जब जिससे मिलते और जितना सामान है उतना आपका परमात्मा है, लेकिन वो कल्पित है। फिर वो समय चला जाता, फिर वो परमात्मा चेंज हो जाता, लेकिन रहता परमात्मा ही, बाहर भी भीतर भी। लेकिन हम भेद करते नहीं, इसमें है इसमें नहीं है, बस इसमें है और इसमें नहीं है। कैसे नहीं है, क्यों नहीं है? फिर बोलने में कीटाणु मर जाते। अब बोलने में भी परमात्मा गायब हो जाता, पट्टी लगा लेते पढ़ने में भी गायब हो जाता तो कैसे चलेगा? हर कर्म में आप देखना परमात्मा गायब हो जाता, ये नहीं किया जा सकता, ये नहीं करते, ये नहीं होता। क्यों? अरे परमात्मा है, उतना ही है जितना कर्म आपके हाथ में है, और उस कर्म का पूरा सामान परमात्मा है। तो कृष्ण अर्जुन से यही कह रहे हैं कि तू युद्ध के मैदान में है, तुझे अगर यहां परमात्मा नहीं मिला तो मैं गारंटी से कहता हूं तुझे कहीं नहीं मिलेगा। सो तू समझ, सब जगह वही है, हथियार में वही है, दुश्मनों की सेना में वही है, भाइयों में वही है, मृत्यु में वही है, हार में भी वही है, जीत में भी वही है। बस तीर चला उसमें भी वही है, वो लोग भी तीर चलाएंगे उसमें भी वही है, तेरे तीर उनको लगेंगे उसमें भी वही है, उनके तीर तेरे को लगेंगे उसमें भी वही है। खेल जा तू, वही है। पूरा कर्म परमात्मा मय कर दे, कुछ अलग है ही नहीं। तू ये सोचता कि ये परमात्मा और ये नहीं, ये अच्छा और ये नहीं, बस गड़बड़ है। हम भी ये सोचते, यही सोच के तो करते कि हमारे घर में परमात्मा नहीं है तो मंदिर में जा रहे हैं ना, लेकिन घर में नहीं मिल रहा है, मैं गारंटी से लिख के देता हूं मंदिर में भी नहीं मिलने वाला है, है ना। गले में मूर्ति लगा ले तो भी नहीं घुसने वाला है। अगर नहीं मिल रहा है तो कहीं नहीं मिलेगा, वरना कण कण में वही है। और चीजें बदलती रहती। आप ऑफिस में हैं तो पूरी ऑफिस परमात्मा है, फिर ऑफिस छोड़ के घर गए तो घर में परमात्मा है, दोस्तों के साथ गए वहां परमात्मा है, खाने बैठे उसमें परमात्मा है, सामान बदलते बाहर के, आपकी स्थिति परमात्मा बनी रहनी चाहिए। और बाहर के किसी सामान से भेदभाव क्या करना, वो तो परमात्मा ही है, है ना। लेकिन भोजन करते उसमें से भी प्याज लहसुन गायब हो जाते, उसमें परमात्मा नहीं है बोले। तो ये जो गड़बड़ हो रही है वो यहां से हो रही है। परमात्मा बात बात में और बार बार गायब हो जाता है ना, तो ये गायब नहीं होना चाहिए। परमात्मा कैसे गायब हो जाता, कैसे गायब हो सकता, बात ही समझ में नहीं आती। तो सब कुछ वही है, छप्पन भोग में भी वही है, युद्ध में भी वही है और रास में भी वही है। और आगे कृष्ण कह रहे हैं कि जो पुरुष संपूर्ण भूतों में जो पुरुष संपूर्ण भूतों में सबके आत्मरूप मुझ वासुदेव को ही व्यापक देखता है। आहा, कृष्ण अपना अस्तित्व तो कब का भुला चुके, उन्हें इस समय होश ही नहीं है कि वे कोई शरीर है, उनका जन्म हुआ है, वे गीता कह रहे हैं, उन्हें कुछ भी होश नहीं है। वे कह रहे हैं कि मैं ही मैं हूं सब जगह, और जो सब जगह वासुदेव को यानी कृष्ण को जो चारों ओर मुझे देख रहा है, कमाल हो गया। इस चेतना पे कभी कोई नहीं बैठा। कितनी अदा से, कितने भोलपन से, कितनी इनोसेंटली, किस कॉन्फिडेंस से कह रहे हैं कि जो सब भूतों के आत्मरूप सब में मुझ वासुदेव को ही देखता है और सबको मुझ वासुदेव के अंतर्गत देखता है, है ना, कि सबको चलाने वाला भी मैं ही हूं और सब में मैं हूं। बस जो ये देखता है उससे मैं कभी नहीं बिछड़ता और वो मुझसे कभी नहीं बिछड़ता। ब्यूटीफुल। बस जो सब में कृष्ण को देखता है, समझ लेना, युद्ध में भी कृष्ण है, हथियार में भी कृष्ण है, मृत्यु में भी कृष्ण है, रास में भी कृष्ण है, हर कर्म में, हर वस्तु में, हर जगह जो कृष्ण को देखता है और सबको कृष्ण के अधीन देखता है। कृष्ण कह रहे हैं कि वो मुझसे कभी नहीं बिछड़ता, बिछड़ सकता ही नहीं है। अंदर टोटल कृष्ण, बाहर टोटल कृष्ण, सब कुछ परमात्मा है, अलग से कुछ भी दिख रहा है ना, बस वही दृष्टि दोष है। और जब तक अलग से दिख रहा है तब तक अलग से चाहे हैं, है ना, अलग से ध्येय है, अलग से संकल्प है, अलग से कामना है, अलग से अस्तित्व है, और इसीलिए अलग से तरह तरह के दुख और चिंताएं हैं, है ना। परमात्मा को कोई चिंता नहीं है। सो इस बात को समझना कि ब्यूटीफुल, बस यही जो अदा है कृष्ण की, ये जो ऊंचाई है, जब वो छू के बोलते कि जो पुरुष, जो पुरुष संपूर्ण भूतों में सबके आत्मरूप मुझ वासुदेव को ही व्यापक देखता है और संपूर्ण भूतों को मुझ वासुदेव के अंतर्गत ही देखता है, उसके लिए मैं अदृश्य नहीं होता और वह मेरे लिए अदृश्य नहीं होता। बस अब इस चीज को समझ लेना, जीवन में उतारने की कोशिश करना। भेद क्या है? जैसे ही आपको लगता है कि ये गलत है, ये पाप है, ये बुरा है, ये हित है, ये हानि है, समझ लेना अभी आपको परमात्मा का रत्ती भर होश नहीं है। आपका अस्तित्व बहुत भटका हुआ है। सब में वही है, सब में वही है, वही है, वही है और वही है।
ये जो कहते हैं ना, स्त्री में नहीं है, नरक का द्वार है, प्याज और लहसुन में नहीं है, भगवा के अलावा वस्त्रों में नहीं है, कहां कहां नहीं है जरा खोदना, मंदिरों के अलावा कहीं नहीं है। अरे बाप रे बाप रे, ऐसा तो क्या जीवन बना लिया, ऐसा तो कितना खो दिया आपने कि इतना सा कर दिया। जो सब जगह है, चारों ओर व्यापक है, वो ही वो है, उसके अलावा कुछ नहीं है, उसको इतना तो छोटा बना दिया, कमाल कर दिया। आप ये कमाल मत करो, सब जगह वही है, अलग से खोजना नहीं है, कुछ बदलना नहीं है। अरे कृष्ण को झूठ में दिख गया, छल में दिखता, कपट में दिखता, जरा कल्पना तो करो, कहां नहीं है परमात्मा, कहां नहीं है परमात्मा। और स्त्री में नहीं होता तो कृष्ण का तो पूरा जीवन स्त्रियों के आसपास घूम रहा है। ये शास्त्र वाले और हिंदू शास्त्र कमाल करते। अंतिम श्लोक भी इसी के आसपास का ही है, उसी की कंटिन्यूटी है कि जो पुरुष एक ही भाव में स्थित होकर संपूर्ण भूतों में आत्मरूप स्थित मुझ सच्चिदानंद घन वासुदेव को भजता है, वह योगी सब प्रकार से बरतता हुआ भी मुझ में ही बरतता है। बस ब्यूटीफुल। जो पुरुष एक ही भाव में स्थित होकर, यानी संपूर्ण अस्तित्व को एक रखकर समभाव से, जो कुछ भी है, जो कुछ भी है, ये जो कुछ भी है ना, जब तक ये समझ में नहीं आएगा ना, तब तक आप बह नहीं सकते, तब तक अटके रहेंगे, तब तक आप कामना संकल्प से बंधे रहेंगे, तब तक कर्तापन रहेगा, तब तक चॉइस रहेगी, तब तक एक निश्चय नहीं रहेगा। तो एक ही भाव से पूरा अस्तित्व एक होकर स्वीकार ले कि ये परमात्मा है। आप भोजन कर रहे हैं, भोजन की थाली परमात्मा, बनाने वाला परमात्मा है ना, लेकिन हमारा तो ऐसा नहीं होता। वो किस जात का है, किस धर्म का है, बीमार होने दो, खून चढ़ाने के पहले फिर मैं याद दिलाऊंगा, पूछो।
है ना, कि किस धर्म वाले का है, किस जात वाले का है। तो भोजन बनाने वाला परमात्मा, उसमें उपयोग में लाई जाने वाली सामग्री परमात्मा, फिर उसमें प्याज परमात्मा नहीं, लहसुन परमात्मा नहीं, ये परमात्मा नहीं, वो परमात्मा नहीं, और ये तो स्पेशल परमात्मा है ना। आज सोमवार है, साबूदाना स्पेशल परमात्मा घुस जाता ऊपर से, स्पेशली घुस जाता साबूदाना में। ये क्या कर रखा है, हैं? हरियाली में परमात्मा, अरे हरियाली में परमात्मा <laughs> क्या हरियाली में परमात्मा? तो जो एक ही भाव से स्थित होकर समभाव से सब में परमात्मा देखता है, परमात्मा ही है। ये भोजन की थाली परमात्मा, ये उठाया परमात्मा, ये खाया परमात्मा, ये पहुंचा परमात्मा। कहां बीच में और कुछ है? हम क्यों खाते? क्योंकि हम भेद करते। तो कृष्ण कह रहे हैं कि एक ही भाव से सब में मुझको देखता है, सब में जो मुझको देखता है वो सब प्रकार से बरतता हुआ भी, वो फिर कुछ भी करे। अर्जुन तू तो छोटे मोटे युद्ध की बात कर रहा है और तू तो सीधा सीधा युद्ध लड़ रहा है। मैंने तो युद्ध भी छल और कपट से लड़े हैं ना, तो मैंने उसमें भी परमात्मा पा लिया, और तुझे सीधे सीधे युद्ध में इतनी अड़चन आ रही है, बोले नहीं है परमात्मा। अरे तुझे राज्य खोज रहा था तीस साल से, उसमें भी परमात्मा नजर नहीं आया है। अरे तू पैदा हुआ तब से आज तक तुझे किसी बात में, किसी कर्म में परमात्मा नजर आया है? नहीं आया। और मुझे हर बात हर कर्म में जब से पैदा हुआ परमात्मा ही नजर आया है। बस यही तो एक भेद है, यही भेद मिटाना है। ये छोटा सा भेद है, मिटा दो, मिटा दो, कुछ भी नहीं है। इतनी सी हमारी दुनिया, एक पलम जीते, जहां शरीर है वहीं कर्म करते, बस पूरा अस्तित्व वहां लग जाए। जो भी कर रहे हैं वो सारी सामग्री परमात्मा, बिना भेदभाव के, बिना भेदभाव के। लेकिन बिना भेदभाव के हम जी नहीं पाते। तो कृष्ण कह रहे हैं कि जो सब में परमात्मा देखता है, फिर वो कुछ भी करता है, वो सब प्रकार से बरतता हुआ मुझ वासुदेव को ही बसता है, वो और कुछ नहीं कर रहा है। वो जो कुछ भी करता मुझे पहुंचाता। अर्जुन में झूठ बोलता और परमात्मा को ट्रांसफर कर देता। मैं थोड़ी रखता हूं कोई, मैं छल करता उसको ट्रांसफर कर देता। मेरा क्या है, सब कुछ उसको अर्पण है। हर कर्म में परमात्मा झलकता।
आगे कृष्ण कह रहे हैं एक कंडीशन डाल के कि जो योगी अपनी भांति संपूर्ण भूतों में सम देखता है और सुख अथवा दुख को भी सब में सम देखता है, वह योगी परम श्रेष्ठ है। बस ये जो सर्व है ये एक आपको इशारा है। यहां पर सुख तो जीवित है, लेकिन तेरा सुख मेरा सुख जीवित नहीं है। हम तेरा सुख मेरा सुख में डिवाइडेड है, तेरा दुख मेरा दुख में डिवाइडेड है। हम मेरा सुख चाहते, मेरा दुख टालना चाहते। हम कभी ये नहीं सोचते कि दूसरा भी यही चाहता है, है ना। बस आप समझो इस बात को, दूसरा भी यही चाहता है, हम भी यही चाहते हैं और यही होना चाहिए। तो तेरा सुख मेरा सुख, तेरा धन मेरा धन नहीं है। बिल गेट्स को, मार्क जकरबर्ग को, वॉरेन बुफे को, अल्फ्रेड नोबेल को पूरी की पूरी संपत्ति दान करी, तेरा धन मेरा धन नहीं है। तेरी सफलता मेरी सफलता नहीं है, मेरा लाभ तेरा लाभ नहीं है। सो ये मरेंगे मैं मरूंगा, बात ही गलत है। जो भी मरेगा मैं ही मरूंगा, है ना। बस जो भी मरेगा मैं ही मरूंगा, एक भाव ले और युद्ध कर। अभी दिक्कत क्या है, मैं मरूंगा इसलिए युद्ध करना नहीं चाहता, सामने वाले मरे उसकी चिंता नहीं है, यहां किसी को चिंता नहीं है। तो समभाव में स्थित हो जाओ। अरे मेरा लाभ किसी का नुकसान होगा, किसी का नुकसान मेरा लाभ होगा, और मेरा नुकसान किसी का लाभ होगा। तो समभाव में स्थित हो जाओ। कर्म हमारे हाथ में है, हमने कर लिया, परिणाम परमात्मा पे छोड़ दो। किसको नफा पहुंचाना और किसको नुकसान पहुंचाना ये वो जाने। कर्म पूर्णता से कर दिया, समभाव से, सबके सुख दुख एक है ना। लड़ने में बुराई नहीं, फिर उसने दो चांटे ज्यादा मारे या आपने, उसमें भेद मत करो, फिर युद्ध करो, है ना। झगड़ो, हम झगड़ते इसलिए नहीं, हम झगड़ते इसलिए कि उसको पीट के आए, उसको ठीक करके आए। हो सकता आप ठीक हो जाएं, आप दिल लगा के लड़ो, फिर परमात्मा पे छोड़ो किसको ठीक करना है। बस किसको ठीक करना है, क्या पाना है, किसको पाना है और किसको खोना है, परमात्मा पे छोड़ो। सब कुछ वासुदेव है। एक कंडीशन कृष्ण जरा मजबूत लगा रहे हैं, तो तेरी खुशी मेरी खुशी नहीं, मेरी जीत तेरी हार नहीं, सब जीत उसकी है, सारी हार उसकी है, सब कुछ उसका है। हमारे हाथ में कर्म है, पूर्णतः डूबकर परमात्मा बनकर कर्म करें, फल कम से कम उसके हाथ में छोड़ें और कर्म उसको पहुंच जाएगा। Thank you very much. कोई भी सवाल हो तो ले लेता हूं।
कोई सवाल हो तो?
I have a question.
हाँ प्लीज।
हम जैसे बोलते हैं thoughts, वर्ड्स एंड डीड्स, तो यानी कोई भी कर्म ओरिजिनली विचार से ही शुरू होता है, तो the thought is not still a karma. जो एक्शन में आए, यानी फिजिकल एक्शन में आए, वही कर्म होता है, या जो विचार आए उसको जो प्रेरित किया।
थॉट कहाँ से आता है समझना, आंख और कान से। प्रोसेस बाहर से कोई भी चीज भीतर जाने का रास्ता एक ही है, आंख और कान। अब आंख और कान ने लोभ और भय पकड़ा है ना, तो कर्म हो गया, उसी क्षण हो गया। शरीर ने किया या नहीं किया इसका कर्म से कोई भी ताल्लुक नहीं है। शरीर तो मजबूर हो सकता, शायद ना करे, है ना, हिम्मत ना आवे, परिस्थिति ना होए, तो मन ने सोचा और कर्म हो गया, मन ने सोचा और कर्म हो गया, तो सारा कर्म मन का है, है ना। मैंने सोचा कि आपको हानि पहुंचनी चाहिए, लेकिन क्या करूं, आप जरा इस एरिया के पहलवान हैं, कोई बात नहीं, तो मैंने शरीर से आपको हानि नहीं पहुंचाई, लेकिन उसके दरबार में नोट हो गया कि आपके मन में ये विचार आया। तो कर्म मन से है, शरीर से रत्ती भर नहीं है। तो हम मन से मंदिर नहीं जाते, शरीर मंदिर हो जाता है, इसलिए वो कर्म नहीं होता। तो जो भी कर्म में मन शामिल नहीं है, है ना, तो क्या होता, मन में कर्म में शरीर नहीं करता, तो परमात्मा चला गया। मन और शरीर में, लेकिन बुद्धि कहती कि सब कैलकुलेशन लगा लिया, ये सौदा घाटे का है। फिर तो ये जो भी कर्म है ये नॉट होते, नॉट होता है ना हमारी सिस्टम में, और सिस्टम बिगड़ती चली जाती है, कर्मों की सजा है। अगर पूरा अस्तित्व एक साथ होके कर्म करता है तो उसका रिजल्ट ये आता है कि हम ऊपर उठते, मन की शक्तियां जागती है, और हम टूट टूट के कर्म करते तो जो मन का विकृत स्वरूप है उसमें हम जीने को मजबूर हो जाते हैं। तो पूरे धर्म का सार जो आपने पूछा उसमें है कि पूरा अस्तित्व साथ में होना चाहिए, और नहीं है तो मन ने पकड़ा और शरीर ने नहीं करा तो कर्म तो हो ही गया। आप विभाजित हो गए उस क्षण, है ना। मारने की इच्छा है लेकिन मारा नहीं, उससे क्या हो गया, परेशान तो हो गए ना, नहीं मार पाने का दुख झेल लिया, ये कर्म की सजा हाथों हाथ है। जब पूरा अस्तित्व मिल जाता तो जाओ ना, पहलवान है तो क्या करेगा, एक बार लपक के धोएगा, दूसरी बार ऐसी इच्छा अपने आप आना बंद हो जाएगी।
तो पूरा अस्तित्व जब साथ में होगा तो कुछ ना कुछ अच्छा होगा, वरना रोज सुबह सोचेंगे उसको पीटना है लेकिन कैसे, पीटना है लेकिन कैसे, तो ये कर्म की सजा है। पूरा अस्तित्व मिल जाएगा तो एक ही बार में सब खत्म हो जाएगा।
आ, और एक एक और प्रश्न है कि आ, जैसे लेबल्स हम लगाते हैं शब्दों से कुछ आ, आ, का यानी एसोसिएशन होता है तो that creates confusion etcetera, right? तो आ, जो लेखक है या कवि है, तो for example Charles Dickens etcetera, तो आ, वो तो शब्दों की माला पूरी रचा करके their creativity depends on the words, तो इसको डिस्टिंग्विश कैसे?
अभी कृष्ण इतने शब्द कह रहे हैं, बरोबर है, लेकिन ये शब्दों की माला नहीं है, ये चैतन्य की माला है। कबीर इतने शब्द कह रहे हैं, ये बड़े बड़े शायर कवि ये कहते हैं, तो शब्दों की माला कहाँ है? आपके भीतर वो शब्द के रूप में नहीं जाते, आपके भीतर वो कर्म के रूप में नहीं जाते, आपको किसी कर्म से रोकते या उकसाते नहीं। तो शब्दों की माला कहाँ हुई? चैतन्य की माला हुई। शब्दों की माला ये लोग गूंथते जिससे कारण हम कर्मों को उसकते या कर्म करने से अपने को रोकते, वो शब्दों की माला हुई। तो शब्द एक तो वो दुरुपयोग है, और दूसरा शब्द किसी चीज को नाम देना व्यवहारिक जीवन के लिए है, लेकिन भीतर ये समझना चाहिए कि अलग-अलग शब्द व्यवहारिक यूज के लिए दिए गए नाम है, है सब कुछ परमात्मा। हम उसमें भेद करते परमात्मा चला जाता है ना। तो भेद के लिए शब्द है कि भाई ये लाइट है, ये नहीं है, ये माइक है, तब तक बराबर है। लेकिन लाइट में परमात्मा और माइक में नहीं है, या माइक शुभ है और लाइट अशुभ है, है ना। जैसे काला कलर अशुभ है तो अपन ने ऑफिस काली बना ली, है ना, क्योंकि पब्लिक डिमांड हमें सप्लाई करनी पड़ती, मैं बंधा हुआ हूँ, हर कोई यहाँ अपने स्वभाव से बंधा है। तो क्या करेंगे, जो लोक मान्यता उसके विपरीत करेंगे ताकि थोड़ी सी बुद्धि जगे। तो काले कलर में परमात्मा नहीं है, यही गड़बड़ है। अच्छा, जो कहते काले कलर में परमात्मा नहीं है, वो बाल सफेद होने पे तो काले करवा ही लेते हैं। तो परमात्मा सबका बड़ा मतलब ही है।
आ, सर पूरी गीता में जहाँ पे भी जितनी भी बार मन का उल्लेख हुआ है तो उसके साथ मन को स्थिर करना या वश में करने को कहा गया है, है ना? और आप कहते हैं मन में जो आए वो करो, तो यहाँ ऐसा कॉन्ट्रडिक्शन क्यों आ रहा है?
कॉन्ट्राडिक्शन कहाँ है? मैं मन में समझा चुका हूँ, मन को वश में कोई कर ही नहीं सकता, मतलब कंट्रोल नहीं कर सकता। वश में करने का अर्थ है उसे बाहरी प्रभाव में नहीं आना चाहिए।
वश में करने का संयम, मन का संयम क्या है कि मन में जो आया वो होना चाहिए, और नहीं हो सकता तो मन को हाथों हाथ बदल जाना चाहिए। जैसे इन्होंने बोला कि भाई उसको मारने की इच्छा हुई, मारने जाओ, अब लगता है वो पहलवान है तो इच्छा दोबारा नहीं होनी चाहिए। तो मन स्थिर होना चाहिए, मन पे बाहरी प्रभाव नहीं होना चाहिए। और मन को कोई कंट्रोल नहीं कर सकता। मन को कंट्रोल करने की बात ही कहाँ करी, कृष्ण ने कौन सा कंट्रोल कर लिया? तो बार-बार शब्दों से क्यों कंफ्यूज होते हो? मन पर, अपने अस्तित्व पर, किसी चीज पर वश में करने का अर्थ है कि अब उसको कोई प्रभावित नहीं कर सकता, कोई भी प्रभावित नहीं कर सकता, है ना। कि मुझे सूली पे लटका दो तो भी दुखी नहीं कर सकते, और पूरे जहां का खजाना दे दो तो भी खुश नहीं कर सकते, है ना। तो मेरा मन मेरे वश में है, स्थिर है, स्टेबल है, परमात्मा में स्थित है। वो जो बार बार मन, मतलब मन, बुद्धि, अहंकार, पूरा अस्तित्व, वो बार बार जो अलग अलग जगह पर जाता है, भटकता है बाहरी प्रभावों से, वो होना बंद हो गया। बस मैं अपना मालिक हो गया। ये परमात्मा की दूसरी परिभाषा है, है ना। इसलिए कहते हैं ना अमी ब्रह्मास्मि, कि मैं परमात्मा हो गया। मैं परमात्मा हो गया मतलब मैं अपना मालिक हो गया। बस परमात्मा की एक ही परिभाषा है कि मैं अपना मालिक हो गया। अब आपकी कोई बात, कोई विचार, कोई मान, कोई सम्मान, कोई शास्त्र, कोई समाज मुझे किसी बात से रोक नहीं सकता। मेरा अपने पे पूर्ण वश है, मैं स्वतंत्र हूँ, भगवान की संतान हूँ। भगवान जो बोलेगा वो सही, आप सब नॉट सही, कोई बाहरी प्रभाव नहीं। तो वश में संयम एक ही बात है। संयम तो समझ लेना मन के सिद्धांत के खिलाफ है। मन न्यूटन लॉ पे चलता है, तुमको क्रोध आया, क्या करोगे? संयम करके दिखा दो, या तो करना पड़ेगा, बगैर करे वो क्रोध जाने वाला नहीं है। आप दबाओगे वो पांच गुना हो जाएगा, और दबाओगे वो हजार गुना हो जाएगा, और दबाओगे तो फ्रस्ट्रेशन, चिंता, दुख, टेंशन में कन्वर्ट हो जाएगा। वो निकल गया, बात समाप्त हो गई। वो निकल गया, बात समाप्त हो गई। तो मन को संयम मतलब कि क्रोध है, क्रोध कर दिया, मेरा अपने पे वश है। अब क्यों नहीं करते? लाभ, हानि, पाप, पुण्य, अच्छा बुरा, मान अपमान, बस। तो यहीं आकर हम द्वंद में फंसते हैं, अस्तित्व विभाजित हो जाता है, अंदर क्रोध है, है ना, और बाहर।
हंस रहे हैं बेमतलब, और मन में लग रहा है अकेले में मिल बताता हूं। तो ये जो अस्तित्व विभाजित हो रहा है, ये हम परमात्मा खो रहे हैं, है ना। या तो क्रोध कन्वर्ट हो जावे या निकल जावे, अस्तित्व पूरा एक हो जाए, वो परमात्मा है। आपको कभी उससे नुकसान नहीं होगा। भीतर क्रोध है और निकाला, एक बार भी कभी नुकसान नहीं होगा, चाहे आप जो सोच रहे हो। ये मैं समय में समझाऊंगा, नुकसान हो ही नहीं सकता। परमात्मा के साथ रहने में नुकसान नहीं है। जो आपको नुकसान दिख रहा है वो आपको या तो महान नुकसान से बचाने के लिए है या राह चेंज करने के लिए। हम डरते हैं, उसके हाथ में कुछ भी नहीं है। आपका अस्तित्व महत्वपूर्ण है।
हाय, मेरा नाम शील कुमार अवस्थी है और मैं बैंक में काम करता हूँ as a senior manager.
My name is Omkar Kulkarni and I'm a engineering student.
मेरा नाम जयराम प्रसाद है, मैं सेल्फ एम्प्लॉयड हूँ।
मैंने इनकी बुक पढ़ी I am the mind. Sir ने I am the mind book में बहुत क्लियरली मेंशन किया है कि माइंड किस तरीके से वर्क करता है, कैसे प्रॉब्लम्स को क्रिएट करता है और इसका सोल्यूशन क्या है लाइफ में।
It's a really great book that I've come across in so many years. I've read many books, but this one stands apart.
इस पुस्तक की सरल भाषा, साधारण ढंग से मन का क्लासिफिकेशन ने मुझे बहुत प्रभावित किया है।
I have read the book. It clearly identifies, uh, explains the difference between your brain and the mind.
All the seven states of the mind are clearly defined in that book, and that's, that's the best thing about the book.
So it's a very nice book written in a very clear language.
मेरा तो मानना है, मैं मन हूँ पुस्तक हर व्यक्ति को पढ़ना चाहिए। ये जिंदगी को आसान बनाने का सरलतम तरीका है।
अगर ये I am the mind एक बार समझ में आ गई, it is going to make the magic in the life.
हाँ सर, ये लास्ट डे फ्राइडे को हम काफ़ी लेट हो गया था, इसलिए ये क्वेश्चन नहीं किया था। अ, उ-, इसमें हम इस श्लोक में युक्ताहार विहारस्य युक्त चेष्टस्य कर्मसु युक्त स्वप्नावबोधस्य योगो भवति दुखा, इसमें यानी हर चीज में युक्त शब्द का उपयोग किया गया है। यहाँ पे आराम और आलस्य की सीमा क्या है? हम कहाँ पे युक्त समझेंगे आराम को, कहाँ पे आलस की सीमा पर?
वेरी गुड। सबसे बड़ी बात है, देखो क्या होता है, ये बहुत महत्वपूर्ण सवाल है।
आदमी कभी ये मत समझ लेना कि अभी क्या है, फिर सब परमात्मा कर देगा तो मेरे को तो धंधे पे नहीं जाना, मेरे को काम पे नहीं जाना, है ना, मेरे को तो क्या है, बैठा हूँ अभी इच्छा नहीं हो रही है, ठीक है ना, कोई बात नहीं। और हजार बार मैंने इस चीज़ को समझाया और कृष्ण ने भी समझाया कि ठीक है ना, आपकी ऑफिस जाने की इच्छा नहीं हो रही है, काम करने की इच्छा नहीं हो रही है, कोई बात नहीं, उसके जो परिणाम है उससे भी आपको दुख नहीं पहुंचना चाहिए। ये उसका लेबोरेटरी टेस्ट है। अगर परिणाम दुख पहुंचा रहा है मतलब फिर बाहरी प्रभाव आ गया, फिर वो आपके अस्तित्व का कहना नहीं है। ये छठा अध्याय जब मैं कंक्लूड करूंगा तो आप समझ लेना हमारा अस्तित्व संपूर्ण है, यानी उस कर्म में मजा है, है ना। अगर मुझे नहीं जाना ऑफिस, मुझे नहीं जाना स्कूल, तो मैं नहीं गया स्कूल, है ना। साल में कभी दस दिन कभी पंद्रह दिन स्कूल गया, वरना गया ही नहीं मैं। अपने स्कूल से बढ़िया बढ़िया काम स्कूल टाइम पे कितने चलते हैं बाहर, है ना। कोई ऐसी कविता नहीं, कोई ऐसी शायरी नहीं और कोई ऐसी पिक्चर नहीं जो मुझे पूरी याद ना हो, है ना। कोई ऐसा स्टेशन नहीं जहां मैं घूम के नहीं आ जाता हूँ, कोई ऐसा खाना नहीं, कोई ऐसा धंधा नहीं जो मैंने नहीं किया हो। स्कूल कौन जाए? तो काफ़ी काम करने को ये मेरा सिलेक्शन है। फिर उसका जो भी परिणाम आए उससे मुझे दुखी नहीं होना चाहिए, है ना। तो परिणाम पूर्णता में स्वीकारना, लेकिन ऐसा होता नहीं है। अर्थात समझ लेना कि हम आलस में हैं, हम मिसगाइडेड हैं, हम मतलबी हैं, हम बेईमान हैं, हम झूठे हैं, हम कामचोर हैं, है ना, हम कामचोर हैं। तो मजा यानी कि संपूर्ण, संपूर्ण एक निश्चय से कि बस मुझे स्कूल में मजा नहीं है तो नहीं है, है ना। एडिसन को नहीं है, स्टीव जॉब्स को नहीं है, लेकिन एक निश्चय है। बिल गेट्स को नहीं है, लेकिन एक निश्चय है। फिर ये नहीं अरे छह महीने बाद ये, फिर साल भर बाद किसी ने टोक दिया, अरे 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 गड़बड़ हो गई, फिर छह साल बाद पछता रहे। नहीं, पछताना इस बात का सबूत है कि आपने वो कार्य परमात्मा को साथ रखकर नहीं किया। मैंने क्रोध कर लिया और फिर पछताया, बस पछताना इस बात का सबूत है कि मैंने वो कार्य में परमात्मा को साथ में नहीं रखा। और जैसे ही हम पछताते वो गलती रिपीट करते, क्योंकि परमात्मा को साथ में नहीं रखा, फिर दोबारा क्रोध करते। एक बार कोई व्यक्ति पूरा क्रोध कर ले, क्या कर लोगे? धरती को समाप्त कर दोगे, सूर्य खा जाओगे, हवा रोक लोगे? कर तो लो एक बार पूरा, एक बार पूरा कर लेगा, दोबारा कभी नहीं आएगा। फिर क्रोध का नाटक होगा, फिर क्रोध की एक्टिंग होगी, वैसी ही पावरफुल होगी, लेकिन भीतर कुछ नहीं होगा। तो पूरी तरह से हम करते नहीं।
आधा अधूरा करते, फिर लगता कि इसका नुकसान हुआ, इसको बुरा लगा, फिर इसने नौकरी से निकाल दिया और हम पछताते, इसलिए वापस करते। तो हर चीज मनुष्य पछताता, वो इस बात का सबूत है कि पूरा अस्तित्व उसका उस कर्म में डूबा हुआ नहीं था। तो पहले मैं कहता हूं और बार बार कहता हूं और कृष्ण कहते हैं कि कर्म करते वक्त ही उसको संपूर्ण आने वाले फलों के साथ स्वीकार लो। अब संपूर्ण आने वाले फलों को देखने के लिए चेतना जागी होना जरूरी है, क्योंकि 10 20 40 फल तो दिख जाते और वो भी होने वाले नहीं होते, और हजारों हिडन फल पीछे छिपे रहते जो दिखते नहीं। तो फिर एक काम करो, जो कृष्ण कह रहे हैं, या तो फल को पूर्णता में देखने की चेतना जगाओ और एडवांस में ही स्वीकार लो, जैसे क्राइस्ट ने स्वीकार लिया था कि मैं सारे के सारे यहूदी हैं उनके खिलाफ बोलूंगा तो यहूदी बड़े ताकतवर हैं, जिद्दी भी हैं, कट्टर भी हैं, मुझे बढ़िया से इनाम तो देंगे ही। उन्होंने पहले से ही स्वीकारा हुआ था कि ये सूली पे लटकाएंगे और उसका भी मजा लेके सबको दिखाऊंगा, तो उन्होंने मजा लिया, है ना। तो कर्म को पूरे फल के साथ स्वीकारा। अगर आपको फल पूरा नहीं दिख रहा है तो फिर दूसरा उपाय कृष्ण ने बोला कि कर्म करो पर फल की चिंता मत करो, फिर जो हो जाए, फिर जो हो जाए। ये मान लो कि अगर मेरा कर्म परमात्मा था तो ये जितने भी आ रहे हैं बारी बारी से प्रेम पूर्वक मुझे कुछ दे रहे हैं, वो सब भी परमात्मा ही है ना। तो स्वीकार लो। सो दो रास्ते हैं, या तो कर्म को संपूर्ण फल के साथ स्वीकार लो, या फिर फल की चिंता ही मत करो, जो आ रहा है मान लो कि हमें तो दिखता नहीं था लेकिन हमने कर दिया, अब जो आ रहा है परमात्मा बढ़िया बढ़िया भेज रहा है, तो चांटा भी फिर हंस के कहा मजा आया, वाह वाह, और नुकसान हुआ, आहा, और नुकसान हुआ, वाह वाह वाह। बस क्या कर सकते हैं हम, कुछ नहीं कर सकते, कुछ करने की जरूरत भी नहीं है। सो शायद मैंने कोशिश करी आपको समझाने की।
लेकिन आज से रिलेटेड एक क्वेश्चन है, ध्यान योग के अंतिम स्थिति को प्राप्त हुए पुरुष के लक्षण क्या हैं?
क्या हुआ है?
ध्यान योग के अंतिम स्थिति को प्राप्त हुए पुरुष के लक्षण क्या हैं?
योग वो एक चीज होता, एक चीज होता, यानी कि जो कर्म हाथ में होता उसमें पूरा डूबा होता, और जो कर्म करने योग्य है, जो होना चाहिए, वो हर हाल में होता। ये नहीं होता कि फिर दुनिया क्या कहेगी, समाज क्या कहेगा, या पाप है या पुण्य है या लाभ है या हानि, कोई भी बाहरी प्रभाव से न तो वो कर्म करता, न किसी बाहरी प्रभाव के कारण वो कर्म रोकता, और फिर जो करता जो करता उसमें दो में से एक कंडीशन होती, या तो उस कर्म को फल के साथ स्वीकार करता या फल की चिंता नहीं करता। सिर्फ करने का मजा है, और करने में जब पूरा अस्तित्व डूबता है तो वो कर्म सीधा परमात्मा के पास पहुंचता है, है ना। तो कृष्ण का छप्पन भोग भी परमात्मा को पहुंचता है, झूठ छल कपट भी परमात्मा को पहुंचता है। और कृष्ण आगे अपने व्यक्तित्व में अपना पर्सनल जीवन और पर्सनल व्यक्तित्व जब गीता में समझाएंगे तो आपको बहुत मजा आएगा कि सब कुछ परमात्मा को पहुंचता है, एक अस्तित्व हो तो। तो योगी अभी रामदेव जी हैं समझो, अभी ये नूडल्स वगैरह सब बेच रहे हैं, तो वो बार बार सिद्ध कर रहे हैं कि परमात्मा काफी निकट है और बिछड़ता नहीं है, है ना। ये नहीं है परमात्मा बिजनेस नहीं करेगा, परमात्मा आटा नूडल्स नहीं बनाएगा, परमात्मा पिज्जा नहीं बेचेगा, परमात्मा हक्का नूडल्स नहीं खाएगा। अरे ऐसा तो कैसा नाजुक परमात्मा है। तो जो कुछ भी करेगा वो परमात्मा है। तो हम कुछ भी करने को तैयार हैं, हम प्रकृति की परमात्मा की प्रॉपर्टी है, उसने हमको भेजा। अब इस क्षण हमें जो करने को कहे, हमें उससे ऊपर की बुद्धि क्यों लगानी? अब उससे ऊपर की हम बुद्धि लगा रहे हैं, इसलिए हमारे साथ परमात्मा नहीं है। और बुद्धि क्यों लगा रही है सब जने जानते हैं, बस बुद्धि नहीं लगानी, हमें क्या करना। अच्छा, पूर्णता से करने में मजा। अच्छा, मेरा क्या टेंशन, तू क्या ले जाओगे? मेरा परमात्मा ले जा सकते? नहीं ले जा सकते। मेरी हंसने की ताकत, मेरी मस्ती की ताकत, मेरे सोचने की ताकत ले जा सकते? मेरी शांति और सुकून की ताकत ले जा सकते? नहीं ले जा सकते। और इतिहास गवाह है कि फकीर और भिखारी भी मस्त हुए हैं और बड़े बड़े राजे रोते रोते मरे हैं। तो क्या ले जाओगे, क्या दे जाओगे, सब कुछ भीतर है। मेरा जीवन भीतर, मेरा कर्म भीतर, मेरा फल भीतर। हम बाहर देखते हैं और फिर बाहर से प्रभावित होते हैं, फिर तय करते हैं, फिर पाने और खोने के चक्कर में पड़ते हैं, जबकि हम परमात्मा है, हमारे पास परमात्मा है, परमात्मा के सिवा कुछ भी नहीं है और सब कुछ परमात्मा है। अभी कहाँ दिमाग लगाना है, बस ये अंतिम ज्ञान है। तो जिसको कुछ नहीं मालूम सोक्रेटिस कहते, उसको सब मालूम है। तो ये जो ज्ञान है कि मुझे कुछ नहीं मालूम, सब परमात्मा बोल, बस क्या है, क्या पाया, क्या खोया। ये साठ साल में बीस साल सोते, कुछ लेके जाते नहीं, कुछ मिलता नहीं है। और ये जितने कहते हमारे यार दोस्त रिश्तेदार है ना, वही हमें जलाते, वही हमें दफनाते। चार दिन याद करते, वो भी अच्छे से याद करते कि बुराइयां याद करते, किसी को नहीं मालूम। तो क्या लेके आते, क्या लेके जाते, सब कुछ छोड़ के जाते। एक परमात्मा लेके आते, एक परमात्मा लेके जाते, बीच में खो देते। तो खोना नहीं चाहिए, बस इतनी सी बात है।
हेलो हेलो सर अ, एक अ, बात पूछनी थी। मैं अ, <laughs> नहीं नहीं वो तो बाद में।
बड़े हँसते हुए कोई खतरनाक है क्या?
अ, जैसे कि आपने बोला गुस्सा आता है तो कर देना चाहिए, दिल से कर लो। तो फिर जहाँ तक मैंने ऑब्जर्व किया है, जब मैं गुस्सा करती हूँ, ज़्यादातर करती नहीं हूँ, जब करती हूँ तो इट इज़ बहुत ही ब्लंडर के हिसाब से करती हूँ, लेकिन उसके बाद मैं तो मतलब एकदम खत, खतरनाक का हिसाब से करती हूँ, लेकिन उसके बाद तुरंत दूसरे क्षण ही मैं शांत हो जाती हूँ।
क्या? वो तो हो ही जाता ना आदमी,
नहीं, कभी-कभी मैंने कई लोग को ऐसा देखा है कि एक ही गुस्सा वो बार-बार करते हैं, लेकिन वो खत्म ही नहीं होता है।
क्योंकि वो पुराने निकालते हैं, ये ई एम आई देते हैं, वो इंस्टॉलमेंट में निकालते हैं, इंस्टॉलमेंट में कभी नहीं निकालने का।
हाँ हाँ, खत्म नहीं होता है। हाँ, हाँ, इंस्टॉलमेंट में। हाँ, अब मैंने देखा है मेरा गुस्सा कभी भी मैं करती हूँ, उसके दूसरे क्षण में एकदम शांत हो जाती हूँ। फिर मुझे वो चीज़ के लिए कोई ये भी नहीं होता है कि मैंने क्यों गुस्सा किया या मैंने ठीक किया या बुरा किया, वैसा कुछ होता ही नहीं है।
कारण, कारण परिणाम आपके लिए नहीं है,
नहीं, लेकिन सामने वाले जिस पे मैंने गुस्सा निकाला उस पे भी मुझे बाद में द्वेष या कुछ रहता नहीं है। Again I am a normal only.
रहेगा ही नहीं ना। मैं वही तो कह रहा हूँ, देखो आप समझो, मैं आपको वही कह रहा हूँ, आप परफेक्ट है, आपने गुस्सा पूरा निकाल लिया तो उस गुस्से में कभी राग द्वेष बदमाशी होती ही नहीं है। वो एक आया भीतर से, मेरे अपने कारण से इंटरनल सिस्टम की प्रॉब्लम थी, आ गया, आ गया, निकल गया, है ना।
Hmm,
उससे एक्चुअल में आपका लेना देना नहीं है।
right.
तो मैं तो शांत हो जाता हूँ, अब सामने वाला क्या समझता है कि इसने गुस्सा किया, है ना। लेकिन ऐसा होता नहीं है। जैसे ही आप शांत होते हैं, आपकी फ्रीक्वेंसी उस तक पहुँच जाती, आपकी आवाज़ पहुँच जाती, आपका चेहरा पहुँच जाता, आपके शब्द पहुँच जाते, तो समझ में आ जाता कि ये कुछ दम नहीं था बात में। और आप गुस्सा नहीं भी करें, भीतर गुस्सा है वो भी पहुँच जाता है ना। लेकिन इंस्टॉलमेंट में देते हैं इसलिए गुस्सा बढ़ते जाता है। और सारे आपसी रिश्ते खराब होने का एकमात्र कारण है कि कोई यहाँ पर समझता नहीं है कि उसके बस में नहीं है, जो उसने साइकोलॉजी बना दी है उस वजह से भीतर से धक्का आ रहा है। अगर उसको निकल जाने दो तो वो निर्दोष रहेगा, आप रोकेंगे तो विकृत हो जाएगा। विकृत हो जाता है, आपस में सबका विकृत हुआ पड़ा है, 20 साल 30 साल टुकड़े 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 में, और फिर एकदम से आदमी शैतान नजर आने लगता है, जो है नहीं, जो है नहीं। तो मैं हमेशा कहता हूँ, ये खराब व्यवहार करा, ये गुस्सा बोला, ये अभद्र भाषा बोली, अरे भाषा में क्या रखा है, गुस्से में क्या रखा है, है? आदमी देखो, उसके अंदर का परमात्मा देखो, है ना। आज आपकी बारी, आपको गुस्सा आया ना, अभी ऑफिस में बॉस ने डांटा, माथा दुख रहा है, तबीयत खराब है, कुछ भी कारण हो सकता। मैं ये क्यों मानता हूँ कि आपने मुझ पे गुस्सा किया? करो, पांच जने बाकी सुने।
आधे घंटे में चुप हो जाओगे आप, फिर कल दूसरे की बारी आएगी। तो इससे आपके रिश्ते कभी नहीं बिगड़ेंगे, प्रेम बढ़ेगा और फिर उस घर में परमात्मा का पदार्पण हो जाएगा। अभी क्या होता है, आपस में रिश्ते हैं नहीं, क्योंकि इतना दबा के रखा है, इतना दबा के रखा है कि सबको आसपास वाले दुश्मन नजर आते हैं। और मजाक नहीं कर रहा हूं, मौका मिले ना तो सब जने पहले प्राण आसपास वालों के ले ले। और किससे भी पूछो जीवन में संकट क्यों है, ये आसपास वालों का है। ऐसा कुछ भी नहीं, सिर्फ फ्रीडम नहीं है। हम इस सिस्टम को नहीं समझते और फिर ये धर्म समाज सिखा देते ये तो बुरा है। अरे बुरा अच्छा क्या है, हम पैदा कर रहे हैं क्या? ये तुम्हारी सुन सुन के तो ये हालत हो गई कि हंसने की जगह टेंशन पकड़ रहा है, मस्त रहने की जगह दुख पकड़ रहा है। ये तुम्हारी सुन सुन के हालत हो गई। अब मत बिगाड़ो उसको, नेचुरल जाने दो, निकल जाएगा। इतना सा है जो कृष्ण कह रहे हैं ना, पापियों से अधिक पाप करने वाला, कितना पाप है भीतर, इतना सा है। एक बार फ्री हो जाओ, सब चिंता उस पर छोड़ दो। और सामने वाला क्या करता है उसकी चिंता करने की नहीं है, दिल खोल के करोगे, परमात्मा साथ में है। अगर वो आदमी बेकार है, आपको भविष्य में कष्ट देने वाला है, तो वो बुरा मानेगा, चला जाएगा, रिश्ते बिगड़ जाएंगे, आपका कुछ नहीं बिगड़ेगा। परमात्मा आपसे ज्यादा जानता है, लेकिन वो निर्दोष के साथ है, होशियारों के साथ नहीं है। होशियार कैलकुलेट करते, दबाते और फंसते और जीवन नरक बन रहा है। सो क्रोध नाम की ये सब परमात्मा ही है, पूर्णता से है। आप पूर्णता से गुस्सा करो, आपको जिस पे गुस्सा करा उस पे इतना प्यार आएगा जिसकी आपको कल्पना नहीं है। पूर्णता से तो करो एक बार, कुछ भी नहीं है अंदर। ये नहीं करते हैं इसलिए अंदर घूमता रहता है, ढूं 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 ढूं, कुछ नहीं है। क्या करोगे, दो चांटे मार लोगे, फिर मरहम भी लगा दोगे, रात को पांव भी दबा दोगे, सुबह सर भी सहला लोगे, रात को तेल भी लगा दोगे, पांच छह रोज तक सेवा करोगे, एक बार गुस्सा कर तो लो, टेंशन मत पालो।
और दूसरे मुझे एक बात ये पूछनी थी, आप बोलते हैं कण कण में परमात्मा है, तो जस्ट हम लोग तो ज-, ज़्यादातर जो भी बात हो रही है वो पुरुष पे बा-, प्रधान पे बात हो रही है, तो मैं खाली मीरा, आपने एक बार लाओत्जू में भी ये चीज़ बोली थी कि मीरा का एक्चुअली देखा जाए तो परमात्मा कण कण में है, लेकिन मीरा या फिर राजा र-, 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 राणा को समझ में नहीं आया कि कैसे जीना चाहिए। एक बार आपने लाओत्जू के सेशन में बोला था, वही सवाल मैं आपको वापस पूछना चाहती हूँ कि अगर कण कण में परमात्मा है तो मीरा के लिए भले वो मूर्ति में उन्होंने अपना परमात्मा ढूंढ लिया, लेकिन सामने तो उनके लिए तो राणा जी थे ना, मतलब वो भी उसके लिए परमात्मा होने चाहिए थे ना।
ये डिसाइड कौन करेगा? मीरा का मन, है ना?
हाँ।
तो मीरा की मस्ती परमात्मा का अर्थ है एक स्वतंत्रता, है ना? अब मेरी स्वतंत्रता में जो जो बाधा पहुंचाएगा वो मेरी दुनिया में कैसे रह सकता है, है ना? तो परमात्मा है स्वतंत्रता की परम उद्घोषणा कि अब मेरे पे सिर्फ उसका अधिकार है, किसी कठपुतली का किसी बात का कोई अधिकार नहीं है। अब जो मेरे इस अधिकार को स्वीकारता है वो मेरे राज्य में रह ले, जो नहीं स्वीकारता है वो मेरे राज्य से चला जाए, है ना? मेरा राज्य यानी ये राज्य, आपके दिल में वो रह सकता जो आपको स्वतंत्रता दे। अब सवाल ये कि आपने कितनों को स्वतंत्रता दे दी? किसी को नहीं दी। यहाँ पर कोई किसी को स्वतंत्रता दे नहीं रहा है और वही हिंसा है। तू ये कर, ये मत कर, आप कौन? एक बार कह दिया बात समाप्त। वो स्वतंत्र है, परमात्मा की संतान है, परमात्मा के निकट है, परमात्मा चला रहा है और उसका घर परमात्मा है। तो मीरा का परमात्मा उसकी स्वतंत्रता है। अगर राणा ये बोलेंगे कि आप ये नहीं कर सकते, ये नहीं कर सकते, तो बसंती चली अपने गांव, सो मीरा चली गई। तो सवाल ये है कि आप समझ नहीं रहे कि आपकी मस्ती स्वतंत्रता में है। अभी आपने अपने को एक पिंजरे में बंद कर रखा है सबने चारों ओर से। हर कोई कुछ नहीं चाहता है, सिर्फ उड़ना चाहता है। और उड़े कैसे? तो उसको एक ही बात समझ में आती है, पुराने सारे शत्रु हैं, उनको काटो। चलो नहीं कटते तो मन में गालियां दो और एक प्रार्थना करो अगले जन्म में इनमें से एक ना मिले, है ना। लेकिन चाहते हर कोई उड़ना है, तो आपस में मिलके सब जने उड़ सकते अगर इतनी समझदारी वापर लें। जो मैं काफी मन में समझाता हूं कि सब में परमात्मा है, सब परमात्मा है, तो सबको जीने दो, आप भी जियो। आपको खाने की इच्छा है, मुझे खाने की इच्छा है, तो साथ में चलेंगे, है ना। बाकी आपको खाना है इसलिए मैं साथ में चलूँगा, तो कल मुझे खाना है इसलिए आप साथ में चलेंगे। तो मेहरबानी करके यहाँ एक दूसरे को मारने नहीं आए हैं, तो सिस्टम मत बनाओ, प्यार को, रिश्तों को बोझ मत बनाओ। जितना आदमी फ्री रहेगा उतना वो शक्ति से भरेगा और उतना ही वो एक दूसरे को बांट पाएगा। तो गुलाम किसी चीज के, किसी बात से किसी के ना बनो न बनाओ। गुलामी एकमात्र पाप है। परमात्मा पूर्ण स्वतंत्र है, है ना। इतनी बात समझ लो। अब किसी को क्या खाना, किसी को कहाँ जाना, किसी को कहाँ जाना, हम जाने नहीं देते उसी को परिवार कहते हैं। फिर परिवार को कहाँ जाना, क्या जाना, ये जाने नहीं देते उसी को समाज कहते हैं। तो हम जो प्रतिबंध है मनुष्य को, उसी को हम बढ़ावा देते हैं। तो सब थोड़े थोड़े समझदार हो जाएं, सब थोड़े थोड़े समझदार हो जाएं, तो आपस में इतना मजा है, मनुष्य मनुष्य मिले, है ना।
तो चारों ओर परमात्मा का विस्फोट होना चाहिए। अभी ऐसा होता है कि जितने मनुष्य मिलते हैं उतना परमात्मा हो जाता है। सो
दीप जी, मेरा सवाल भी क्रोध से रिलेटेड था। अ, आधा तो उन्होंने पूछ लिया, आधा मेरा जो मन में था वो। अ, ऐसे काफ़ी लोग होते हैं, जैसे आपने बोला इंस्टॉलमेंट में उनका क्रोध निकलता है और वही की वही चीज़ दोहराते रहेंगे दस साल पहले की, बीस साल पहले की, और डेली बेसिस पे भी शायद। तो ये किस किस्म का क्रोध है? वो निकल रहा है, नहीं निकल रहा है, बढ़ रहा है, फ्रस्ट्रेशन में कन्वर्ट हो रहा है, किस किस्म का क्रोध है ये?
दो आदमी, मैं अपने आप में एक एक्सेप्शन हूँ, मैंने जितना जीवन देखा है, दो आदमी साथ में रहते हैं कि दो साल में दोनों के मध्य आजीवन की दुश्मनी हो जाती है। वो माने न माने, जाने न जाने, और फिर हैंडीकेप हो जाते हैं, फिर इमोशनल हैंडीकेप, ये हैंडीकेप, वो हैंडीकेप, और ख़त्म हो जाता है सब। तो वो निकलता ही रहता, उसका इलाज नहीं है। और मैं आपको बता रहा हूँ, हालत इतनी ख़राब है कि जब मनुष्य को बुढ़ापा आता, जिसे हम पति पत्नी कहते हैं, तो एक दूसरे की बीमारी से खुश होते और एक दूसरे की बीमारी पे ताने मारते। ये जीवन है, ये जीवन का कटु सत्य है और मैं कटु सत्य कहता हूँ। आपस में प्रेम नहीं है, और क्यों नहीं है ये आप पूछो अपने परिवार से, अपने समाज से, अपने धर्मगुरुओं से कि हमारे जैसे मनुष्यों के जीवन में से ये सब क्यों चला गया। हम दो साल साथ में रहें तो प्रेम बढ़ना चाहिए, फिर दस साल साथ में रहें तो हमें कृष्ण राधा की ऊंचाई छूनी चाहिए, उसकी जगह ये झगड़ा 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 क्यों? तो मूल में क्या है, हम देखते नहीं कि सब में परमात्मा है, सब कुछ परमात्मा है, सब कुछ वासुदेव है, सब में वासुदेव है। मेरा सुख तेरा सुख नहीं है जो कृष्ण कह रहे हैं। मेरी इच्छा तेरी इच्छा नहीं है। यहां पर हर कोई ऐसा करता, मेरी इच्छा है वो पक्की है, लेकिन तेरी इच्छा इच्छा नहीं है। जैसे ही आपकी इच्छा पे हमला होता, आपकी स्वतंत्रता पे हमला होता, आपकी मर्जी के खिलाफ कोई आपके जीवन में झांकता कि आपको क्रोध आता। कोई क्रोध आपका पवित्र नहीं है, है ना? कोई इंसल्ट करता तो क्रोध आता, ऐसे ही दूसरा करता, तो ये क्रोध भी कोई क्रोध नहीं है, लेकिन ये भी निकल जाए तो ठीक है। क्रोध तो एक्टिंग होती, हमेशा समझ लेना, एक मन की ऊंचाई है। अगर आप नॉर्मल जिएंगे तो समझ जाएंगे कि मुझे क्रोध इसलिए आता कि मुझे ऐसा लगता है कि ये अंतिम हथियार है जो करके मैं आपको ठीक कर सकता हूं, तो मेरा क्रोध एक नाटक है, है ना। तो सब कुछ जब जीवन में एक नाटक हो जाता और दूसरे के हित के लिए कि मेरा सुख तेरा सुख नहीं है, मैं तो सुखी हूं ही हूं, गारंटेड, हर हाल में सुखी हूं, चाहे कुछ कर लो, अब जो कुछ भी करना है मुझे तेरे सुख के लिए करना है। तो मुझे ऐसा लगेगा कि इसको क्रोध करना पड़ेगा, इसको प्रेम करना पड़ेगा, इसको चाटा मारना पड़ेगा, तो वो सब एक नाटक है। तो जब उस ऊंचाई को छू लोगे तो उसको योग में स्थित पुरुष कहते हैं कि मैं तो हर हाल में सुखी हूं, तो मुझे कुछ नहीं करना है। अब क्राइस्ट, कबीर, बुद्ध को देखना है कि इस आदमी को प्यार से बोलो, इस आदमी को कड़क भाषा में बोलो, है ना, इस आदमी को और स्ट्रोंग भाषा में बोलो। और फिर कबीर तो कैसी कैसी कड़क भाषा में कहते। तो वो एक एक्टिंग हो जाए तो भीतर शांति शांति। तो क्रोध निकलेगा तो धीरे धीरे एक्टिंग आएगी कि भाई आपके लिए अभी सब कुछ हमारे लिए स्वार्थ है, है ना। हमला होता है स्वार्थ पे, इसलिए क्रोध करते हैं, उसको क्रोध मत कहना, वो तो बहुत घटिया है, लेकिन वो भी निकल जाए तो अच्छा है, वो भी नहीं निकलता है, इसलिए आपस में दुश्मनावट हो गई। तो क्रोध दबाते दुश्मनावट बढ़ रही है, स्वार्थ है, प्रेम है नहीं। लेकिन जब हम दूसरे के अस्तित्व को देखेंगे, वो कब देखोगे? जब मेरा अस्तित्व हर हाल में शांत है, जब मेरा स्वार्थ पूरी तरह से भर गया। जो कृष्ण कहते हैं ना कि मुझे कुछ पाना बाकी नहीं, मैं तो मस्त ही मस्त हूं, वो युद्ध को समभाव से देख सकता, वो महाभारत भी देख सकता, वो यादवा स्थली भी देख सकता, बिना पक्षपात के।
लेकिन अगर भीतर शांति ना हो और वो जो एक अंदर चलते रहता है और फिर वो निकलता है क्रोध या, लेकिन अगर वो निकल निकले लेकिन इंस्टॉलमेंट हो या जो भी है, लंबे अरसे तक रोज निकलता ही रहे, कलेश बढ़ता रहे और इस हद तक आए कि मैं गुस्सा नहीं हो रहा हूँ, आप गुस्सा दिलवा रहे हो, लेकिन हम ये बोलते हैं कि क्रोध उत्पन्न होता है, तो ये ये क्या फंडा हो जाता है?
तो निकाल दो ना, वही तो मैं कह रहा हूं। <laughs> ऐसा है,
Like a blame game sorts जो हो जाता है।
नहीं नहीं कोई ब्लेम गेम नहीं, मैं समझो, मैं जब डिटेल में समझाऊंगा ना, अभी गीता समझा रहा हूँ, फिर भी आपने सवाल पूछा मैं बता रहा हूँ। हमारी एक साइकोलॉजी है, बरोबर है। अब हमारी साइकोलॉजी क्या है, हम उसके गुलाम हैं। हर मनुष्य यहाँ अपनी साइकोलॉजी का गुलाम है, बड़ा अच्छे समझ लेना। अब मेरी साइकोलॉजी में ये है कि मुझे ये पसंद है और ये पसंद नहीं है, ये करना है और ये नहीं करना है, है ना, यहाँ जाना है यहाँ नहीं जाना है, इस समय मेरे को ये करने की इच्छा है, ये सब हमारी साइकोलॉजी है। अब वो साइकोलॉजी ऑटोमेटिक रिएक्ट करती है, कंट्रोल किसी का नहीं है, है ना। तो जैसे ही कोई बात उस साइकोलॉजी के खिलाफ जाती कि क्रोध निकल जाता, फिर धीरे धीरे करते साइकोलॉजी ऐसी बन जाती कि जो कुछ भी मेरी बर्बादी है, जो मैं हंसी नहीं हूं इतने साल से, मैं इंदिरा गांधी होने पैदा हुई थी, है ना, इसने मुझे फूलन देवी बना दिया, है ना। तो एक बार वो साइकोलॉजी में घुस गया तो फिर वो हंस के भी पूछेगा ना पानी चाहिए क्या, है?
तो ये ऑटोमेटिक है, वो भी ऑटोमेटिक है। दिक्कत क्या है कि हर मनुष्य यहाँ अपनी साइकोलॉजी का गुलाम है समझना, वो साइकोलॉजी वो खुद बना रहा है बाहरी प्रभाव से। तो पहली बात है बाहरी प्रभाव नहीं आना चाहिए, तो साइकोलॉजी विकृत नहीं होगी। चलो विकृत हो गई तो नया बाहरी प्रभाव बंद करो, नया बाहरी प्रभाव बंद करो, और जो विकृत साइकोलॉजी उसको खुला छोड़ दो कि निकाल, कितना मरवाएगी, कितना मारेगी, तो थोड़े दिन में वो साफ हो जाएगा। साफ हो जाएगा, आप पवित्र हो जाएंगे, फिर एक यात्रा शुरू हो जाएगी। तो जो कर्मों की सजा है वो हमारी बिगड़ी साइकोलॉजी है, है ना, तो जो हमने बना रखी है। अब हमारी साइकोलॉजी में घुस जाए, किसी मनुष्य की साइकोलॉजी में घुस जाए, किसी ने जीवन बर्बाद किया और उसी ने किया, क्योंकि हर मनुष्य यहाँ रिश्ते में स्वतंत्रता खोता है, समझ लेना, हर मनुष्य यहाँ रिश्ते में स्वतंत्रता खोता है, और जो स्वतंत्रता वो खोता है वो उसके परमात्मा को पसंद नहीं, और वो खोता है, स्वतंत्रता खोता है, उसकी साइकोलॉजी बनती है। और साइकोलॉजी सबको दुश्मन मानना शुरू करती है, क्योंकि जो जो परमात्मा को मारता है वो ऑटोमेटिक भीतरी मनों में दुश्मन बनता चला जाता है। फिर ऑटोमेटिक उससे आपके व्यवहार होता है, फिर उससे ऑटोमेटिक आपसे व्यवहार होता है, है ना। वैसे ही कोई चाह है, कोई इच्छा है, कोई तमन्ना है, उसका भी ऐसा ही है, जो घुस गई वो घुस गई, और जितनी गहरी घुसी उतनी रिएक्ट करती है। बात में कुछ भी नहीं है, बात में कुछ भी नहीं है, है ना। अभी हस्बैंड वाइफ ने डिसाइड करा अगले मार्च में स्विट्जरलैंड घूमने जाएंगे, बात तो इतनी सी है, लेकिन अगर वाइफ ने वाकई स्विट्जरलैंड की यात्रा कर ली अभी से ही, है ना, अभी तो जनवरी है समझो, और यात्रा शुरू कर दी, और फरवरी होते होते मानसिक रूप से स्विट्जरलैंड पहुंच गई, और किसी कारण से मार्च में प्रोग्राम कैंसिल करना पड़ा, तो क्या हो जाएगा? उसको छोड़ेगी नहीं। तो ये आपकी साइकोलॉजी है, आपने जितनी गहरी घुसेड़ दी अंदर, उतना वो आदमी दुश्मन हो गया। अब ठीक है, मार्च आने तो दो, मार्च आने तो दो, ठीक है, अगर कुछ गड़बड़ नहीं हुई तो जाना तय है, और गड़बड़ हो गई तो समझदारी, अब क्या करेंगे, नहीं जा सकते, हम यात्रा कर लेते, फिर वो दुश्मनी पालते। गड़बड़ हमारी है, उसका कुछ लेना देना नहीं है, किसी का यहाँ कुछ लेना देना नहीं है। कोई लाख दबा दे, आपकी मर्जी मत दबो। मीरा नहीं दबी, कबीर नहीं दबे, चैतन्य नहीं दबे, बुद्ध नहीं दबे, महावीर नहीं दबे, एडिसन नहीं दबा, स्टीव जॉब्स नहीं दबे, कौन दब रहा है यहाँ? जो दब रहा है वो उनकी मर्जी। तो अपनी गलती कोई नहीं मानता, दबा दिया। अरे परमात्मा नहीं दबा रहा है, नहीं तो वो ना कहता।
एक निश्चय बनो, कर्तापन मुझे सौंप दो, वो तो कहता है ना, फल की कामना छोड़ दो, लेकिन जबरदस्ती नहीं करता है। तो वो कुछ नहीं कर पा रहा है और आदमी कर गया गलत है, उसका दोष नहीं है। आपने अपने परमात्मा को बेचा है, अपनी स्वतंत्रता को बेचा है बाहरी प्रभाव में, अपनी कमजोरियों से, और उसका गुस्सा हम उस पर निकालते हैं। तो थोड़ी सी मनुष्य समझदारी वापरे कि सब इंसान है और पक्के इंसान है, ये थोड़ी है कि छह बज गई सबको पूजा में बैठना पड़ेगा, ना बैठे कोई, अरे कोई उठे ही ना, क्या फर्क पड़ गया? सबको साबुदाना खिचड़ी खानी पड़ेगी, अरे नहीं खाना जरूरी है क्या? सबको पिक्चर जाना ही पड़ेगा, अरे नहीं जाना, अरे मुझे अपनी शादी में नहीं आना, लो, कोई जरूरी है क्या? है? कोई जरूरी है क्या शादी मुझे करनी है, नहीं आना अभी तो? अरे कल तक तो चल रहा था, वो कल की बात है ना, आज की बात करो। तो मनुष्य स्वतंत्र है, हम स्वतंत्र हैं, लेकिन कोई स्वतंत्र रहने नहीं देता, वो गलती हमारी है। और फिर हम विकृत हो जाते हैं, फिर दूसरे को परेशान करते हैं, अपन परेशान होते, दूसरे को परेशान करते, दूसरा हमको करता, फिर इंस्टॉलमेंट में निकालते, और यहाँ कोई फिर किसी की खुशी से खुश नहीं होता। जैसे ही खुश देखते ना कि चार जने प्लानिंग करते, बड़ा खुश दिख रहा, कुछ करना पड़ेगा, और कुछ ना कुछ कर भी देते, कुछ ना कुछ कर भी देते, आप देखना। तो ये आपसी रिश्ते हैं हमारे।
आपने अभी थोड़ी देर पहले एक बात बोली कि आप अगर गुस्सा कर दें तो एक बार कर दिया फिर कर दिया, उसको रिग्रेट मत करो, उसका पछतावा मत लेके बैठो। अक्सर लेकिन माँ और बच्चे के रिश्ते में एक चीज़ देखी जाती है कि वो बच्चे को डांटती है ये सोच के कि मैं डांटूंगी नहीं तो ये गलतियाँ करते रहेगा, तो उसको ठीक करने के लिए डांट देती है, वो एक और एक गुस्सा भी निकलता है, फिर वो ही जाके उसको फिर मनाती है। अब ये क्या कैसा हो गया, वो पछतावा है या क्या है?
नहीं, ये खेल है। माँ बेटे का जो फ्लर्ट है ना, वो गजब है। ना बच्चा कभी माँ पे क्रोध करता है, ना माँ कभी बच्चे पे क्रोध करती है। दोनों का एक प्रेशर टैक्टिस चलती है, कौन किसकी सुन ले और कौन किसकी मान ले। फिर जैसे अभी झगड़ा है चश्मे का, माँ ने बोला नहीं पहनेगा, बच्चा बोले पहनूंगा, हम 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 हम, फिर बच्चे ने पहन लिया, तो माँ बोलती इस गेम में हार गई मैं, फिर अगला गेम शुरू होता, तो वो भूल जाती पुराना गेम। तो माँ बेटे में कभी झगड़ा नहीं होता। कब तक? जब तक बच्चा तीन साल का है, फिर तो बड़ा सीरियस झगड़ा होता। लेकिन ये तीन साल की बात कर रहा हूँ, कभी झगड़ा नहीं। और यही होना चाहिए। अभी मेरा आपका एक डिस्प्यूट है, चलो, है ना, तो डिस्प्यूट क्या है? कुछ भी नहीं, ये खेल है, है ना। देखते हैं कौन जीतेगा। तो मैं अपना ट्राई करूँ, तुमने अपना ट्राई करा, कोई एक तो हारेगा, बस वो खेल खत्म हो गया, फिर कैरी फॉरवर्ड थोड़ी है, फिर दूसरा खेल आता है। तो जब हम आपस में खेल मान के खेलते तो कभी टेंशन नहीं होता। हम खेल नहीं मानते, मेरी मर्जी के खिलाफ चश्मा पहना था, याद रखते हम।
याद रखते कब आती अब देखते हैं, है ना, बराबर याद रखते, तारीख के साथ, टाइम के साथ याद रखते हैं। गड़बड़ है।
सर माँ बेटे में रोमांस भी चलता है,
वो तो गजब का रिश्ता है, वो गजब का रिश्ता है।
गजब का चलता है, गजब का।
कायदे से प्रेमी प्रेमिका में भी ऐसा ही रिश्ता होना चाहिए, कायदे से दोस्तों में भी ऐसा रिश्ता होना चाहिए, लेकिन माँ बेटे में नहीं टिकता, कोई यहाँ टिकने नहीं देता।
नहीं, बेटा जब तक छोटा छोटा है तब तक।
तीन साल स्कूल ना जाना शुरू करे तब तक सब ठीक है,
<laughs> नहीं, स्कूल जाने के बाद मैं मेरे बेटे की बात कर रहा हूँ, अ, उसकी मम्मी के साथ कई प्रकार प्रकार के रोमांस करता है। कभी कभी बोलते हैं अरे तू बेटी को हक करती है, मुझे नहीं करती है, तू तेरा भी एक ही बेटा है। कभी कोई डिमांड करता है, वो उसकी मम्मी एग्जीक्यूट नहीं कर पाती कुछ समय तक, कि अरे तूने तेरी बेटी के लिए तो ये ले दिया, अभी मैं इतना सब बोल क्यों नहीं लेके नहीं दे रही है। तो वो चलता ही रहता है कई सालों तक। मैं देख रहा हूँ, मतलब तीन चार साल से तो देख रहा हूँ।
नहीं तो वो डिपेंड है, डिपेंड है। मतलब सबसे बड़ा बच्चे का हथियार है कि अपने पति के लिए करती है, मेरे लिए नहीं करती है। <laughs> ये बच्चे का अंतिम हथियार है, लेकिन डिपेंड है।
हाँ।
तो माँ बेटे का रिश्ता जब तक क्या है कि स्वार्थ नहीं है, समझ लेना। ये सारी गड़बड़ आती है स्वार्थ और स्वतंत्रता से, है ना। तीन साल के बच्चे की स्वतंत्रता पे कोई हमला नहीं करता है, तो बच्चा किसी को दुश्मन नहीं मानता है, बात समझ लेना। हम एक दो बार कहते हैं, डांटते हैं, लेकिन दिल से नहीं डांटते, दिल से नहीं डांटते, ऊपर की एक्टिंग करते हैं। बच्चे के साथ आप क्रोध की, झगड़े की एक्टिंग करते हैं, बात में फर्क समझ लेना। आपस में हम एक्टिंग नहीं करते, बल्कि प्रेम की एक्टिंग करते हैं। अंदर तो सब जने मौके की तलाश में हैं और रात को यही कहते मैं ठीक नहीं कर पा रहा हूं, लेकिन भगवान को सुपारी दे दी है तेरी, है ना। सब जने मंदिर इसीलिए जाते हैं आसपास वालों को ठिकाने लगाने कि मैं नहीं निपट पा रहा हूं। तो आप में, हम में एक्टिंग बंद हो गई। बच्चे एक्टिंग करते क्रोध की, माँ क्रोध की एक्टिंग करती, जीवन अच्छा रहता। वही मजा है जीवन का, आपस में एक्टिंग होती दूसरे के हित के लिए कि मैं अभी क्रोध करूंगी, माँ क्यों क्रोध करती कि अरे ये चार चॉकलेट खा चुका है फिर खांसी होएगी, तो क्रोध करती। झूठ भी बोलती, देख चॉकलेट में राक्षस होता है, है ना। तो वो झूठ भी प्यारा है, समझे आप, वो क्रोध भी प्यारा है। सवाल ये भावना क्या है, भावना बड़ी शुद्ध है। फिर बच्चा खा लेता तो सरेंडर कर जाती, फिर क्या है अभी पेट में थोड़ी निकालूंगी। तो एक प्यारी बात है और वही सारे रिश्तों में होना चाहिए।
सर ये अ, आपने बोला ना संपूर्ण भूतों के अंदर अ, तो भूत का मतलब यहाँ पर अ, हाँ,
सभी सभी वस्तु वस्तु व्यक्ति सब जो कुछ भी है,
यानी सभी चीज भूत है।
जो कुछ भी है, भूत मतलब वस्तु, परमात्मा की प्रेजेंस, भूत मतलब झिंगा लाला भूत नहीं।
हाँ, कईयों ने ये अर्थ भी निकाला है और फिर भूत प्रेत के मंदिर बना के रखे कि कृष्ण ने कह दिया भूतों में ही है वो।
नहीं, वही थोड़ा डाउट था। एक दो
अरे ऐसा डाउट मत करो भाई। <laughs> अगर भूतों में भेज देगा तो हमारे में से कहाँ चला जाएगा।
एक और आपने जो बोला इसके ऊपर, क्रोध के ऊपर बहुत अच्छा विश्लेषण किया है, किंतु एक कहा गया काम क्रोध मद लोभ मत्सर, ये जो शत्रु है इस पे मनुष्य को विजय पानी चाहिए, तो ये कहाँ तक उसमें रिलेवेंट है, मतलब इस प्रकार से ही है।
आप वो यही बात है जो मैं कह रहा हूं। आपको क्रोध क्यों आ रहा है? ये सारी चीजें जो आपने बताई उसकी जड़ है स्वार्थ। मेरे को कुछ हो रहा है तो क्रोध आ रहा है ना, तो मेरे को कुछ हो रहा है मतलब परमात्मा कहाँ है? तो वो जो अभी हमारा क्रोध है वो क्रोध योग्य नहीं है, बरोबर है। क्रोध तो जो शंकर करते, जो कृष्ण करते, जो बुद्ध करते, जो कबीर करते, वो क्रोध है। जो माँ बच्चे पे करती वो क्रोध है। वो क्रोध तो भी है नहीं, अभी स्वार्थ का क्रोध है। हमारी किसी बात पे हमला हुआ है या हो रहा है, चाहे वो चाह हो चाहे मान्यता हो, ये धर्मगुरु क्रोध करते। ये इस्लाम खतरे में आया था, किस चीज से आया था? हमारी मान्यता पे हमला हुआ तो हमारे पे हुआ ना, इसका क्रोध है ना। वो कोई क्रोध है, दो कौड़ी का क्रोध है, घटिया क्रोध है, उसमें कहीं परमात्मा नहीं है। तो वो होना नहीं चाहिए। वो क्यों है? क्योंकि आप बाहरी विषय से प्रभावित हैं। आपने तय कर रखा कि ये मान्यता है, ये योग्य है, ये महान है, ये विचार शुभ है, ये व्यक्ति शुभ है, ये मेरी चाह है, ये मेरी वस्तु है। अब उस पर हमला होता, आप क्रोधित होते, तो वो क्रोध होना नहीं चाहिए। अब है तो उपाय नहीं उसको निकालने के अलावा, है तो, और निकाले बगैर वो क्रोध शांत होने वाला नहीं है। तो तीन चीजें बताई मैंने। बाहरी विषयों से प्रभावित हो गए तो ऐसा क्रोध, ऐसी चिंता, ऐसा दुख, ऐसा फ्रस्ट्रेशन पकड़ेगा जो पकड़ना नहीं चाहिए। अगर पकड़ रहा है तो निकालने के अलावा उपाय नहीं। सो क्रोध एक हथियार है दूसरे को ठीक करने का, काम करने का। जो कृष्ण कह रहे हैं कि सब में परमात्मा है, तो क्रोध में भी परमात्मा है, लेकिन क्रोध हो तो क्राइस्ट जैसा, बुद्ध जैसा है ना, कि सबके सब हिंदू थे, बुद्ध हिंदू पाखंड के खिलाफ अकेले खड़े हो गए। ये क्या है? ये भी क्रोध का एक स्वरूप है, लेकिन वो क्रोध का मजा अलग है, वो परमात्मा का, उसमें स्वार्थ नहीं। तो अभी हमारे स्वार्थ पे, हमारी मान्यता पे, हमारे विचार पे, हमारे वस्तु पे, हमारे व्यक्ति पे हमला होता और हम क्रोध करते, जो होना नहीं चाहिए। वो इसलिए होता कि हमारे पास परमात्मा नहीं है, हम इन सबको अपना मानते, योग्य मानते, विशेष मानते और गड़बड़ करते। तो बात एक ही है दोनों।
Thank you.
Thank you very much.
Krishna Krishna का बचपन कैसा गुजरा? कृष्ण राधा का प्यार क्या था? कृष्ण ने कितने विवाह किए? कृष्ण की चाइल्ड साइकोलॉजी क्या थी? कृष्ण ने ग्वाले से द्वारकाधीश तक का सफर कैसे तय किया? ये यादव स्थली क्या है? इन तमाम सवालों के जवाब जानिए।
Deep Trivedi द्वारा लिखित किताब।
मैं कृष्ण हूं। ये किताब कृष्ण के संपूर्ण जीवन पर रिसर्च करने के बाद Deep Trivedi द्वारा कुछ इस साइकोलॉजिकल अंदाज में सिलसिलेवार रूप से लिखी गई है कि जिसे पढ़ते पढ़ते आपका जीवन भी बदलता चला जाएगा।
मैं कृष्ण हूँ।
ये किताब अंग्रेजी, हिंदी, मराठी तथा गुजराती में एक साथ आत्मन ई स्टोर डॉट कॉम साथ ही सभी प्रमुख ई कॉमर्स साइट्स पर भी उपलब्ध है।
Deep Trivedi की मनुष्य के जीवन और उसकी साइकोलॉजी पर एक गहरी पकड़ है। मनुष्य जीवन के विभिन्न पहलुओं पर सर्वाधिक चर्चा करने का रिकॉर्ड भी उन्हीं के नाम पर है। मनुष्य जीवन का ऐसा कोई पहलू नहीं जिस पर उन्होंने खुलकर चर्चा ना की हो, जैसे कि path of life, personality, complex, guilt, love, expectation, partiality, acceptance, fear, hypocrisy, creativity, wealth, who is God, concentration, confusion, power of transformation, joy and success, mind and brain, day sleep, natural intelligence, change your future, ego, non violence, freedom तथा DeepTalks Tao Te Ching के अंतर्गत Deep Trivedi द्वारा मशहूर चाइनीज फिलोसोफर लाओत्से के महान सूत्रों पर चर्चा। परिचय, समय, मन, सफलता, संकट, धर्म, राजनीति और DeepTalks Bhagavad Gita के अंतर्गत जीवन की किसी भी समस्या से निपटने के लिए Deep Trivedi द्वारा Bhagavad Gita के संपूर्ण 18 अध्याय पर चर्चा। आप ये तमाम डीवीडीज और सीडीज सुनकर अपना और अपने परिवार का जीवन बदल सकते हैं। ये तमाम डीवीडीज और सीडीज आत्मन ई स्टोर तथा अन्य सभी ई कॉमर्स साइट्स पर उपलब्ध हैं।
हर बच्चे में सफल और महान बनने की संभावना छिपी होती है। सवाल बच्चे द्वारा अपनी प्रतिभा को निखारने का तथा सही परवरिश पाने का ही होता है। Deep Trivedi द्वारा लिखित रोचक ग्राफिक बुक्स पढ़िए। The story of Thomas Edison, अनपढ़ एडिसन के महान वैज्ञानिक बनने की दास्तान। नॉटिनस टू ग्रेटनेस, स्टीव से स्टीव जॉब्स बनने की कहानी।
Haughty to dainty, child psychology समझने हेतु शेर के बच्चे की कहानी। न सिर्फ बच्चों बल्कि हर माता-पिता व टीचर के लिए भी आवश्यक ग्राफिक बुक, हिंदी तथा अंग्रेजी में आत्मन ई स्टोर तथा अन्य सभी ई कॉमर्स साइट्स पर उपलब्ध।